नमस्कार बचवा लोग, स्वागत है आप सभी का SSC Adda247 पर एक बार फिर से नवदीप सर आपके साथ लाइव हैं। सुबह के 10 बज चुके हैं और सुबह के 10 बजे नवदीप सर को लाइव सुनना तो ऐसा हो गया जैसे आकाशवाणी में प्रसारित होने वाला कोई कार्यक्रम हो। हाँ भाई, नवदीप सर 10 बज गया है तो आएंगे तो है ही। अच्छा, बहुत सारे लोग ये सोच रहे थे कि अभी अभी जो सेशन चल रहा था वो मेरा रिकॉर्डेड सेशन था, अब अब मैं लाइव आ गया हूं तो अब आपको क्या जानकारियां दूंगा। जो लाइव आकर के जानकारी देने वाला हूं वो तो अलग है, लेकिन आप लोगों को एक ब्रेक तो देना था ना, और वो ब्रेक देना भी जरूरी है। अच्छा, कुछ लोग कह रहे हैं सर आप पटना क्यों नहीं गए? पटना अगर सभी के सभी लोग चले जाएंगे तो फिर यहां पर आपके साथ इंटरेक्ट कौन करेगा? तो भाई Ashutosh sir, Atul sir, Swati ma'am, हमारी Aarti ma'am, Vinay sir, Abhinandan sir, ये लोग पटना गए और उसके बाद बाकी लोग, हम लोग जो हैं, हम लोग आपके साथ यहां पे जुड़ने के लिए भी तो हैं, वरना अगर सबके सब पटना चले जाएंगे तो फिर आप लोग क्या करेंगे ये बताइए। कहे कि सबके सब पटना तो आने नहीं वाले। तो चलो आगे चल करके आज के इस डिस्कशन को हम लोग बढ़ाते हैं और बहुत सारा डिस्कशन जो हम लोग करने वाले हैं वो होने वाला है आपके इस सेशन के हिसाब से ही। भैया अड्डा 24/7 ऐप अगर अभी तक नहीं किया है डाउनलोड तो फटाफट डाउनलोड कर लेना। देखो डाउनलोड करना इसलिए जरूरी है काहे कि इसकी लिंक लगी हुई है डिस्क्रिप्शन में। अच्छा, डिस्क्रिप्शन के अलावा इसकी लिंक देखो कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर लगी हुई है। अरे भैया ये जो कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर लिंक लगी हुई है ना, ये आप ही लोगों के लिए तो लगवाई गई है। आप इस पे क्लिक करिए, ऐप डाउनलोड करिए। ऐप डाउनलोड करेंगे तो क्या फायदा मिलेगा वो हम आपको बाद में बताएंगे, परंतु इस इस वाले सेशन की पीडीएफ, इस वाले सेशन की पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे ऐप के अंदर। तो जो हमारा ऐप है उस ऐप में आप चले जाना होम पेज पर। होम पेज पे जाओगे तो होम पेज ऐसा खुल के आएगा, ये देखिए। इसमें ऊपर नेशनल एग्जाम में SSC सेलेक्ट कर लेना, नीचे जाना तो ये होम के बाद कम्युनिटी का ऑप्शन मिलेगा। इस कम्युनिटी का ऑप्शन में यहां all post your group explore group आएगा और एक्सप्लोर ग्रुप के अंदर आपको जीएस बाय नवदीप सर मिल जाएगा। एक बार प्रक्रिया बता दें, प्रक्रिया आप ऐसे जान लो। अड्डा 24/7 का ऐप ओपन करो। ऐप ओपन करने के बाद home page, community, explore group, GS by Navdeep sir, और ऐप की जो लिंक है वो लिंक लगी हुई है आपके कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर। तो कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर ये लिंक लगी हुई है, है ना, कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर ये लिंक लगी हुई है। अब एक बात बताइए जल्दी से, इस सेशन इस सेशन की पीडीएफ आप लोगों को मिल गई ये ग्रुप में कि नहीं? जो लोग इस सेशन को अटेंड कर रहे हैं एक बार जल्दी से बताएं, कहें पीडीएफ मिल चुकी है सर, बताओ जल्दी से, कहो कहो पीडीएफ मिल गई है, जल्दी बताइए पीडीएफ मिल गई है? हाँ शिवानी बेटा रिफ्रेश कर लो, रिफ्रेश कर लोगे तो वैसे ही प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी।
चलो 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 बताओ, अब आगे चलते हैं। आज के सेशन में सबसे पहला क्वेश्चन ये बताओ जल्दी से, इनमें से कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है? यानी बंगाल की खाड़ी में जाकर मिलने वाली इनमें से कौन सी नदी है? कृष्णा नदी है, सतलज नदी है, तापी नदी है, नर्मदा नदी है। भैया कृष्णा नदी कहां से निकलती है? तो आप सभी जानते हो ये निकलती है महाबलेश्वर से। आप लोगों ने तो ये वैसे ही पढ़ रखा है। सतलज नदी कहां से निकलती है? तो सतलज नदी निकलती है राका लेक से। अच्छा, तापी नदी कहां से निकलती है? तो तापी नदी निकलती है बैतूल जिले में मुल्ताई नाम के फॉरेस्ट रिजर्व से। और नर्मदा नदी कहां से निकलती है? तो नर्मदा के बारे में आप लोग जानते हो, नर्मदा निकलती है अमरकंटक से। अब दोस्तों एक बात तो तय है, आप देखेंगे सतलज तो जाकर के मिल जाती है इंडस रिवर में, ताप्ती नदी और नर्मदा नदी जाकर के गिर जाती हैं खंभात की खाड़ी में। खंभात की खाड़ी को कहते हैं गल्फ ऑफ कैम्बे, नाम सुनते रहिएगा। और ये जो कृष्णा नदी महाबलेश्वर से निकलती है, यही 1400 किलोमीटर की नदी जाकर गिर जाती है बंगाल की खाड़ी में। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, पीडीएफ के लिए बताते हैं कहां मिलेगी। पहले दोस्तों सेशन शेयर करो, और यहां आते हो तो अटेंडेंस तो लगा दिया करो, लाइक आपकी अटेंडेंस है, आप लोगों को नहीं पता क्या? अब एक बार और बताइए जल्दी से, गोदावरी के डेल्टा और कृष्णा के डेल्टा के बीच में कौन सी लेक है? गोदावरी और कृष्णा के बीच कौन सी झील है जिस झील के बारे में पूछा जाता है? कौन सी झील है वो भी मीठे पानी की? जल्दी बताओ कौन सी झील है मीठे पानी की? मीठे पानी की झील के बारे में बताओ जल्दी से। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, आगे चल करके हम लोग आज की चर्चा करते हैं, ठीक है ना। आगे चल करके हम लोग आज की चर्चा करते हैं अगला प्रश्न। अब बताओ जल्दी से, नदी डेल्टा बनना किस प्रक्रिया का परिणाम है? बताओ बताओ, नदी का डेल्टा बनना ये कौन सी प्रक्रिया का परिणाम है? एक बार जल्दी से बताएं। नदी का डेल्टा बनना कौन सी प्रक्रिया का परिणाम है? किस प्रक्रिया में नदी का डेल्टा बनता है? और यहां पर इरोजन की वजह से, क्रिस्टलीकरण की वजह से, इवेपोरेशन की वजह से या अवसादन यानी सेडिमेंटेशन की वजह से, क्या सही आंसर होने वाला है इसका?
नदी का डेल्टा बनना ये कौन सी प्रक्रिया का परिणाम है, एक बार जल्दी से बताएं। नदी का डेल्टा बनना
से ठीक तो है वॉइस यार, कह रहे हैं वॉइस मिसमैच हो रही है, वॉइस मिसमैच थोड़ी हो रही है। <laughs> चलो चलो, बाबा बंगाली कह रहा परमाणु टीचर हैं आप। भैया सेडिमेंटेशन है ये, अवसादन। होता क्या है, नदी जब बह करके मैदानों से बहुत सारा कचरा ले जाके समुंदर के किनारे डिपॉजिट करती है ना, तो बीच बीच में द्वीप बन जाते हैं। मतलब ये नदी आगे की तरफ से बहते हुए मान लो ऐसे आ रही है, अब नदी जैसे ही समुंदर किनारे पहुंची, अब उसके बाद नदी की एक एक धारा ऐसे ऐसे विभाजित हो रखी है। ये नदी की एक धारा इधर, और यहाँ बीच में पूरा पूरा कचरा हो रखा है, यहाँ पर पूरा पूरा कचरा डिपॉजिट हो रखा है, नदी की दूसरी धारा इधर से जाकर के समुंदर में मिल रही है, तो ये डेल्टा बनता है। और यहाँ पर अगर छोटी मोटी कोई झील बन गई जो छिछले पानी की झील होती है, वो छिछले पानी की झील को हम क्या कहते हैं?
तो याद रखना, छिछले पानी की झील को हम लोग कहते हैं लगून। तो अवसादन याद रखोगे, अवसादन जो है ये डेल्टा बनाने की प्रक्रिया का परिणाम है। अब देखो आगे बढ़ते हैं, एक और चर्चा, निम्न में से भारत की कौन सी एक द्रोणी नहीं है? इनमें से कौन सा मेजर बेसिन नहीं है भारत का? भैया जो लोग ये पूछ रहे हैं कि सर आप पटना नहीं गए, एक बात बताओ, तबीयत खराब हो घर में किसी की तो उसको छोड़ के पटना चले जाएं? भैया यहां भी तो जिम्मेदारी बनती है। तो अब बाकी लोग गए हैं तो कुछ लोग यहां भी तो रहें। <laughs> चलो, है ना, तुम लोगों को बड़ी चिंता है, पटना नहीं गए, पटना नहीं गए। चलो आगे बताओ जल्दी से, निम्न में से कौन सी भारत की एक द्रोणी नहीं है? Which of the following is not a major basin in India? Luni नदी, कृष्णा नदी का बेसिन, इंडस का बेसिन या गंगा ब्रह्मपुत्र का बेसिन? तो देखो भैया, गंगा ब्रह्मपुत्र के बेसिन में गंगा नदी तो निकलती है देवप्रयाग से, ये बात तो आप लोग वैसे ही पढ़े हुए हो। सिंधु नदी निकलती है मानसरोवर से, कृष्णा नदी निकलती है महाबलेश्वर से। अब हमारे पास है एक नदी जिसको कहते हैं लूनी नदी। इसको क्या कहा जाता है? इसको लूनी नदी कहते हैं। इसको इनलैंड रिवर भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? Inland river. Inland river का मतलब ये अंतर्देशीय नदी है। किस तरह की नदी है दोस्तों, इसके बारे में एक प्रश्न पूछा गया था परीक्षा में, इसलिए थोड़ा सा ध्यान देने योग्य बात यह है कि ये अंतर्देशीय नदी है। अंतर्देशीय नदी मतलब जो निकलती है, देखो लूनी नदी भारत में निकलती है अजमेर से, और अजमेर में अरावली के पहाड़ियों से निकल करके आगे की तरफ बहती है और आगे की जाकर के कच्छ के रण में सूख जाती है। यानी कि कच्छ के रण में अजमेर से निकली हुई ये नदी समुंदर को नहीं मिलती। समुंदर को नहीं मिलती तो स्वाभाविक सी बात है, है ना, समुंदर में नहीं मिलती तो स्वाभाविक सी बात है कि ये लूनी नदी है। अच्छा, अब आगे चल करके एक और प्रश्न है हमारे सामने, बताइए जल्दी, कौन सा बांध भारत बांग्लादेश की सीमा के सबसे निकट बना हुआ है? अब देखो यहां पर भी बढ़िया प्रश्न आ गया आपके सामने। हम बताते रहते हैं ना हमेशा कि गंगा नदी दो डिस्ट्रीब्यूटरीज में बंटती है। एक डिस्ट्रीब्यूटरी है जिसका नाम है हुगली और दूसरी डिस्ट्रीब्यूटरी है जिसका नाम है पद्मा। तो ये देखो, ये है गंगा नदी हमारी। गंगा नदी हमारी निकलती है उत्तराखंड से, देवप्रयाग से, और उसके बाद इस तरह से उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के बेसिन को कवर करते हुए अंततः जाकर, है ना, अंततः जाकर बंगाल खाड़ी में मिल जाती हैं। अब देखो, बंगाल में बांग्लादेश की सीमा के पहले फरक्का बांध बना हुआ है। फरक्का बांध से ये दो भागों में विभाजित होती है। फरक्का बांध से ये बढ़ जाती है हुगली में और हुगली चली जाती है कोलकाता की तरफ। हुगली किधर जाती है? कोलकाता की तरफ जाती है और बंट जाती है पद्मा में। पद्मा किधर जाती है? बांग्लादेश की तरफ। तो ये कोलकाता की तरफ और ये बांग्लादेश की तरफ दो नदियां विभाजित होती हैं। इसमें से कितना नदियां विभाजित होती हैं? दो नदियां विभाजित होती हैं। अब चलो आगे बढ़ा जाए, एक और प्रश्न है हमारे सामने, उस प्रश्न को भी हम लोग करेंगे। ये बताओ जल्दी से, निम्न में से कौन से बांध का निर्माण कृष्णा नदी के ऊपर किया गया है?
कौन से, है ना, कौन से बांध का निर्माण कृष्णा नदी पर किया गया है? बताओ जल्दी से, ठीक है ना। हाँ जल्दी बताओ क्या सही उत्तर होने वाला है। तो एक बात तो सही है, कौन से बांध का निर्माण कृष्णा नदी के ऊपर किया गया? नागार्जुन सागर का, टिहरी का, भाखड़ा नांगल का, हीराकुंड का। अब देखो इसमें बड़ी बढ़िया सी बात है, कृष्णा नदी जिसके बारे में इतनी चर्चा किया, इसी पर बना हुआ है श्रीशैलम बांध भी। श्रीशैलम के अलावा अलमत्ती बांध भी इसी पर बना हुआ है, तो अलमत्ती बांध भी, प्रकाशम बांध भी इसी पर बना हुआ है, तो प्रकाशम बांध भी है। लेकिन बढ़िया बात क्या है? बढ़िया बात यह है कि जब हम चर्चा करते हैं नागार्जुन सागर की, तो नागार्जुन सागर हमारा सही उत्तर हो जाता है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पर बना हुआ, आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में, आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में यह नागार्जुन सागर परियोजना आपको मिलेगी कृष्णा नदी के ऊपर। अब देखो टिहरी डैम कौन सी नदी पर है? तो दोस्तों ये भगीरथी नदी पर है और ये भारत का सबसे ऊंचा डैम है, 260.5 मीटर का सबसे ऊंचा डैम। क्या है नाम? टिहरी भगीरथी पर। भाखड़ा नांगल की बात करें तो भाखड़ा नांगल आप सभी को पता है सतलज नदी पर है, हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में। और भाखड़ा नांगल के पीछे जो बांध बना हुआ है उसे कहा जाता है गोविंद सागर लेक। जो बांध है ना उसे कहते हैं गोविंद सागर। अब देखो ये गोविंद सागर है गुरु गोविंद सिंह जी के नाम पर, और रिहांड नदी पर जो बांध बना हुआ है सोन नदी की सहायक नदी पर, उसका नाम है गोविंद वल्लभ पंत सागर। गोविंद वल्लभ पंत पहले सीएम थे उत्तर प्रदेश के कि नहीं थे? बताओ जल्दी एक बार, पहले सीएम थे ना उत्तर प्रदेश के? तो एक, हाँ एक तो बात तय है, गोविंद सागर हो गया, ये गुरु गोविंद सिंह जी के नाम पर, गोविंद वल्लभ पंत सागर गोविंद वल्लभ पंत जी के नाम पर। हीराकुंड बांध कहां बना हुआ है? तो हीराकुंड बांध बना हुआ है महानदी पर। उड़ीसा का एक जिला है जिसका नाम है संबलपुर, संबलपुर में है, ठीक है ना। शवाना एक बार ऐप अनइंस्टॉल कर दो, यहां जो लिंक दी हुई है उससे इंस्टॉल करो और फिर हो जाएगा। चलो आगे बढ़े। देखो देखो अगली चर्चा जो है अगले प्रश्न के साथ होगी, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, काली मृदा भारत के कौन से राज्य में नहीं पाई जाती? काली मृदा मध्य प्रदेश में नहीं पाई जाती कि आंध्र प्रदेश में नहीं पाई जाती कि महाराष्ट्र में नहीं पाई जाती? अब जो काली मिट्टी है, काली मिट्टी दक्षिण के पठार में तो खूब पाई जाती है, उसका नाम है डेक्कन प्लेटो, है ना। मतलब कि दक्षिण के पठार में तो भर भर के काली मिट्टी ही है, क्योंकि दक्षिण का पठार बना ही ज्वालामुखी से है ना, ज्वालामुखी से बना है ना। अब अगर ये दक्षिण के पठार में खूब पाई जाती है तो दक्षिण का पठार सेंट्रल हाईलैंड्स के एरिया को, यानी केंद्रीय उच्च भूमि के एरिया को मध्य प्रदेश भी कवर करेगा, आंध्र प्रदेश भी, महाराष्ट्र भी। तो बचेगा क्या? पंजाब। और पंजाब में किस तरह की मिट्टी पाई जाती है? तो दोस्तों याद रखिएगा, पंजाब में पाई जाती है एलुवियल सॉइल, और पंजाब का क्षेत्र तीन भागों में बटा हुआ है।
है ना, पंजाब का क्षेत्र तीन भागों में बंटा हुआ है। कौन कौन से तीन भाग हैं जिनमें पंजाब का क्षेत्र बटा हुआ है? तो दोस्तों याद रखिएगा, एक क्षेत्र है जिसे कहते हैं माझा, है ना, एक क्षेत्र है जिसे माझा कहते हैं, दूसरा क्षेत्र है जिसे दोआब कहते हैं, और तीसरा क्षेत्र है जिसे माझा, दोआब और तीसरा क्षेत्र है जिसे कहते हैं मालवा। अब ये याद रखिए, ये मैदानी क्षेत्र हैं, पंजाब में कोई पहाड़ नहीं है, सिवाय चंडीगढ़ को छोड़ दे अगर शिवालिक के पहाड़ों को। पंजाब के क्षेत्र में एलुवियल मिट्टी है, काहे कि नदियां खूब बहा के ले जाती हैं, पांच नदियों की जगह, इसीलिए तो पंजाब कहते हैं। तो अब देखिए, माझा, दोआब और मालवा ये तीन क्षेत्र हैं मैदानी क्षेत्र। और अगर मध्य प्रदेश की बात करोगे तो मालवा मध्य प्रदेश में पठारी क्षेत्र है। तो मालवा का पठार एमपी में और मालवा का मैदान पंजाब में। कितने सारे डाउट क्लियर कर रहा हूं। मालवा का पठार मध्य प्रदेश और मालवा का मैदान पंजाब, याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ा जाए तो एक और प्रश्न करेंगे हम लोग। यहां जो नहीं पाई जाती है उसमें ए आंसर नहीं होगा, यहां पर सही कर लीजिएगा, इसका आंसर बी होगा, ठीक है ना। इसका आंसर क्या होगा? बी, पंजाब में नहीं पाई जाती। अब बताओ जल्दी, लैटराइट मिट्टी किसमें समृद्ध है? जल्दी बताओ, लैटराइट मिट्टी जो है, लैटराइट मिट्टी किसमें समृद्ध है? पोटेशियम में समृद्ध है, आयरन के ऑक्साइड में समृद्ध है, फास्फोरस में समृद्ध है, कैल्शियम कार्बोनेट में समृद्ध है? बताओ जल्दी से, है ना, जल्दी फटाफट उत्तर देना आप लोगों को। एक बार जल्दी से सेशन को कर दीजिए शेयर, शेयर करो सेशन को जल्दी। मेरे को मेरे को चाहिए कम से कम 1500 लोग लाइव अभी के अभी, ये आप ही लोगों के ऊपर है, शेयर करोगे तो आएगा। ये क्लास सभी एग्जामिनेशंस के लिए है, जितने एग्जाम आप देने वाले हो आगे चलकर सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लैटराइट मिट्टी किसमें समृद्ध है? तो लैटराइट मिट्टी आयरन के ऑक्साइड में समृद्ध है, ये बात याद रख लीजिएगा। ये पोटेशियम वगैरह कहां से आ गया है गलती से आंसर्स, ठीक है ना। ये ए आंसर को थोड़ा यहां पर करेक्ट कीजिएगा, यहां पर बी आंसर पर टिक मारिएगा। जो आयरन का ऑक्साइड है ना, उस आयरन के ऑक्साइड में ये समृद्ध होती है और इसे कहते हैं लैटराइट मिट्टी। लैटराइट मिट्टी कहां कहां पाई जाती है? अगर भारत की बात की जाए ना तो भारत में लैटराइट मिट्टी कई जगहों पर पाई जाती है, जिनमें से अब आप जगहों को देखेंगे तो ये इस तरह से कुछ जगहें हैं। विशेषतः जो पश्चिमी घाट का अरब सागर के साथ तट है, यहां पर लैटराइट मिट्टी खूब पाई जाती है। आगे बढ़े तो एक और प्रश्न हमारे सामने आएगा। बताइए जल्दी, कौन सी महाराष्ट्र की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है दोस्तों? सभी को एक बार बहुत बहुत नमस्कार, सत श्री अकाल। और बताइए जल्दी से कि, है ना, बताइए जल्दी से कि कौन सी महाराष्ट्र की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? कौन सी महाराष्ट्र की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? कलसुबाई है, गुरुशिखर है, कलुमार है कि धूपगढ़ है? बताइए जल्दी से, क्या सही आंसर हो जाएगा इसका?
ना, क्या सही उत्तर हो जाएगा? यही तो आपके लिए प्रश्न है बढ़िया बढ़िया से। देखो भैया एक बात तो तय है, कलसुबाई शिखर की बात करो तो 1646 मीटर ऊंची महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी कलसुबाई ही है। क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं माउंट एवरेस्ट ऑफ महाराष्ट्र। इसे क्या कहा जाता है? Mount Everest of Maharashtra. चलो आगे चल करके गुरुशिखर चोटी की बात करें तो ये दोस्तों आप सभी को पता है अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है और अरावली पर्वत की इस ऊंची चोटी की ऊंचाई है 1722 मीटर। कलुमार चोटी विंध्य पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है और विंध्य पर्वत की इस ऊंची चोटी की ऊंचाई है सात सौ बावन मीटर। और उसके अलावा धूपगढ़ की बात करें तो ये सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है और आप सभी लोग जानते हैं इसकी ऊंचाई है 1350 मीटर, 1350 मीटर। तो अब सभी को क्लियर हो गया कि कौन सी महाराष्ट्र की कितनी ऊंची चोटी है। बहुत अच्छे। अरे एमपी में कलसुबाई मत लिखो भाई, अच्छा नाम में एमपी लिखा हुआ है, हमको लगा कलसुबाई जो है वो कलसुबाई बोल रहे हैं, ये मध्य प्रदेश में, एमपी में नहीं है, महाराष्ट्र में है। चलो आगे चलें, एक और प्रश्न आपके सामने रखेंगे, रिवाइज करवा रहे हैं पूरा डेटा। ये बताइए भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो किसी व्यक्ति की अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के अधिकार को संरक्षण देता है? ठीक है, बताइए बताइए बताइए, इसमें से कौन सा ऐसा अधिकार है जो पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के अधिकार को संरक्षण देता है? मैं बार बार आप लोगों से कहता रहता हूं कि देखो दोस्तों, लड़कियों को अगर अपने पसंद का वर चाहिए तो वट सावित्री का व्रत रख सकती हैं, सावन सोमवार के व्रत रख सकती हैं, करवा चौथ का व्रत रख सकती हैं, हरितालिका तीज का व्रत रख सकती हैं। लेकिन अगर किसी लड़के को अपनी पसंद की लड़की चाहिए तो उसके लिए एक ही व्रत है, सरकारी नौकरी। और सरकारी नौकरी में भी आपको ध्यान रखना है कि व्रतों का नाम है UPSC, PSC, SSC, railway, bank, इन सब में नौकरियां मिलने पर आपकी शादी के मनपसंद लड़की के साथ बहुत बढ़िया योग बनते हैं। और अगर ना बने तो फिर गड़बड़ ही है। सोचो कौन लड़की का बाप होगा कि लड़का कलेक्टर होगा और लड़की देने के लिए मना कर देगा। तुम कहोगे ना, देखपाल की जिस दुल्हन की बहक गया हर एक बराती, जिसके द्वार उठेगा घूंघट जाने उस पर क्या बीतेगी। एक रोज सपने में छूकर तन मन वन चंदन कर डाला, जो हर रोज छुआ जाएगा उस पागल पर क्या बीतेगी। तो ये तुम बोलो। <laughs> ठीक है, तो भैया व्रत एक ही है हमारे पास। और तो देखो ये काज ब्याह करना चाहते हो तो ये काज ब्याह करने के लिए ये सब व्यवस्था बनानी पड़ेगी। और आर्टिकल 21 क्या कहना है, आर्टिकल 21, तो ध्यान ध्यान रखना। आर्टिकल 21 जो है, आर्टिकल 21 आपको, अच्छा आर्टिकल 19 क्या है, ये फ्रीडम के बारे में बात करता है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है ना, स्पीच मतलब बोलने की स्वतंत्रता वगैरह वगैरह। आर्टिकल 25 की बात करें तो ये धर्म की स्वतंत्रता देता है, रिलीजन। और आर्टिकल 29 की बात करें तो ये माइनॉरिटी को स्वतंत्रता देता है, यानी जो अल्पसंख्यक हैं उनको स्वतंत्रता है कि वो अपने हिसाब का कोई भी आ, जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वो बनाना चाहें, जैसे मुसलमान हैं तो मदरसा बना सकते हैं, क्रिश्चियन हैं ईसाई स्कूल बना सकते हैं, ये सब अधिकार मिलते हैं। लेकिन दोस्तों जब अपनी पसंद की लड़की शादी हो जाती है तो पसंद की लड़की शादी हो जाने पर ये हालात होते हैं। देख रहे हो ना, डांस चल रहा है। अच्छा देखो, कई तो शादी में सिर्फ इसलिए आती हैं, ये देखो इस महिला को देखना, वहां से आई उसके गाउन में पैर रखा और सीधे मुंह के बल गिरी, तो ये भी होता है। चलो आगे बढ़ा जाए, आगे चल करके एक और है ना, एक और क्वेश्चन। हम कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर एक बात बताइए, माँ बाप से बढ़कर कुछ नहीं, प्रदीप सिंह। अरे जिस तरह के प्यार की हम बात कर रहे हैं वो प्यार तुमको माँ बाप से नहीं मिलेगा बाबू, समझो, वो मिलता ही बाबू सोना मोना से है। प्यार की अलग अलग डेफिनेशन है। मां से जो प्यार मिलता है उसको वात्सल्य कहते हैं, है ना, मां से जो प्यार मिलता है उसको वात्सल्य कहते हैं। और जिसे तुम पसंद करते हो उस लड़की से तुम्हें जो प्यार मिलता है वो मोहब्बत है, प्रेम है। और वात्सल्य और मोहब्बत की तुलना नहीं की जा सकती। मोहब्बत सिर्फ प्रेमिका कर सकती है, वात्सल्य सिर्फ मां कर सकती है। तो मां के प्रेम में और लड़की के प्रेम में फर्क होता है भाई। <laughs> चलो आगे बढ़ी। <laughs> निम्नलिखित में से कौन सा भारत का शीर्ष बैंकिंग संस्थान है जो मौद्रिक नीति को नियंत्रित करता है? बताइए जल्दी, है ना, बताओ बताओ बताओ। तो देखो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, एक्सिस बैंक है, भारतीय स्टेट बैंक है कि बैंक ऑफ इंडिया है? अरे स्वाभाविक सी बात है भाई, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। अब यहां पर देखिए आरबीआई के लिए थोड़ा सा आपको फैक्ट बता देते हैं। आरबीआई एक्ट आया था 1934 में। आरबीआई ने काम करना शुरू किया था 1 अप्रैल 1935 से, 1935 से। अब दोस्तों यहां पर सबसे पहले कि इसको किसने बनाया या किसने इसे रेकमेंड किया, तो रॉयल कमीशन ने रेकमेंड किया था। रॉयल कमीशन को हिल्टन यंग कमीशन भी कहा जाता है। हिल्टन यंग कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सबसे पहले 1926 में सौंपी, ब्रिटिश सरकार ने उसे मना कर दिया। अब ब्रिटिश सरकार ने उसको मना कर दिया तो कोई बात नहीं। शुरुआत में 100 लोग थे जिन्होंने मिल करके इस प्राइवेट आरबीआई को शुरू कर दिया। 5 करोड़ रुपए इनका टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ करता था, 100 लोगों में बराबर बटा हुआ था। 1935 से लेकर के 1937 तक इसका हेडक्वार्टर्स कोलकाता में रहा, जो कि तब कलकत्ता के नाम से जाना जाता था। 1937 के बाद से लेकर के अब तक, अब तक ये मुंबई में ही है। तो मुंबई में ही है हेडक्वार्टर्स आरबीआई का। दोस्तों पहले गवर्नर का नाम है ऑसबॉर्न स्मिथ, ऑसबॉर्न स्मिथ। दूसरे गवर्नर का नाम है जेम्स ब्रेड टेलर, तो जेम्स ब्रेड टेलर हो गया। और तीसरे गवर्नर का नाम है सी डी देशमुख। तो दोस्तों ये जो सी डी देशमुख साहब है ना, देशमुख साहब भारत के भारतीय गवर्नर बने 1943 से लेकर के उन्नीस सौ उनचास तक, 1943 से 1949 तक। और ये पूछा गया है परीक्षा में।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? सॉरी, गवर्नर जनरल नहीं, गवर्नर कौन थे? तो ये बताना है भैया, सी डी देशमुख थे। अब आगे चला जाए, आगे चल करके एक और प्रश्न कर डालेंगे, बताइए जल्दी से, ये प्रोफेसर अमर्त्य सेन कौन से क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं? बताओ जल्दी, प्रोफेसर अमर्त्य सेन जो है ये कौन से क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं? प्रोफेसर अमर्त्य सेन इकोनॉमिक्स में प्रसिद्ध हैं, मेडिसिन में प्रसिद्ध हैं, थिएटर में प्रसिद्ध हैं, पॉलिटिकल साइंस में प्रसिद्ध हैं, किस में? अच्छा, इनको नोबेल प्राइज भी मिला था इकोनॉमिक्स में। क्या मिला था? अमर्त्य सेन साहब को नोबेल प्राइज भी मिला था। आप लोग बताइए इनको नोबेल प्राइज कब मिला था भैया? आप ही लोगों को बताना नोबेल प्राइज इनको कब मिला, और इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? अरे ये आ गए आपके सामने अमर्त्य सेन साहब, और अर्थशास्त्र में इनको नोबेल प्राइज मिला था, ये बात तो मैं आपको बता चुका। आगे बढ़ के एक और प्रश्न रखूंगा, कौन से नदी बेसिन का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? लगभग 8 लाख स्क्वायर किलोमीटर का नदी बेसिन क्षेत्रफल गंगा नदी का है। अब यहां जो क्वेश्चन है वो ये है कि नर्मदा है, कृष्णा है, गोदावरी है, महानदी है, किस नदी का बेसिन क्षेत्रफल सबसे ज्यादा है? नर्मदा, कृष्णा, गोदावरी या महानदी? बेसिन का मतलब जानते हो, नदी और नदी की सहायक नदियों से सिंचित कुल क्षेत्र। बेसिन का मतलब होता है कोई भी नदी और उस नदी की सहायक नदियों का सिंचित कुल क्षेत्र बेसिन कहलाता है। So the total catchment area of any river along with its tributary is called a basin. तो बताइए सही उत्तर क्या हो गया यहाँ पे? तो सही उत्तर दोस्तों आप सभी लोग समझ ही गए हो कि गोदावरी नदी का बेसिन सबसे बड़ा है। गोदावरी नदी की लंबाई भी ज्यादा है। गोदावरी नदी की लंबाई है 1465 किलोमीटर, वहीं कृष्णा नदी की लंबाई है 1400 किलोमीटर, वहीं नर्मदा नदी की लंबाई है 1312 किलोमीटर। अब एक बात बता दीजिए, महानदी की लंबाई कितनी है? ये आप लोगों से प्रश्न पूछ दिए हैं। ये देखिए यहां पर गोदावरी के बेसिन को देखते हो आप, गोदावरी में कन्हन, पेंच, अपर वेनगंगा मिलकर वेनगंगा बनाती हैं। वेनगंगा, वर्धा और आ, पेनगंगा मिलकर के प्राणहिता बनाती है। प्राणहिता नदी जाकर गोदावरी मिल जाती है। इसके अलावा इसमें दुनिया भर की नदियां मिलती हैं। मंजिरा सबसे बड़ी नदी है। एक और प्रश्न आपके सामने, बताइए जल्दी से, इनमें से कौन सी नदी विभ्रंश घाटी में प्रभावित होती प्रवाहित होती है? विभ्रंश घाटी का मतलब जानते हो? विभ्रंश घाटी का मतलब यह है कि जो नदी पहाड़ को ऐसे सीधा सीधा काट दे। नदी क्या करेगी, पहाड़ के बीच से निकलेगी तो पहाड़ को ऐसे सीधा सीधा काट देगी। दोस्तों सेशन शेयर रखिए और फटाफट इसको, मैं बोला ना 1500 के पार पहुंचा, अभी आधे पहुंचे हम लोग, 1500 के पार तुरंत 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 तुरंत। तो इसका सही आंसर ये देखिए, नदी भ्रंश घाटी कैसे बनाती है। ये नदी बीच से बह रही है, देखिए पहाड़ को सीधा सीधा काट रखा है इसने, काट रखा है ना। तो देखो दोस्तों ये तो आपने देख लिया कि भ्रंश घाटी तो सर ये है। अब इसका सही आंसर क्या हो गया, ताप्ती। अब देखो कौन कौन सी नदी है जो रिफ्ट वैली बनाती हैं, तो इसमें नर्मदा और ताप्ती दोनों का नाम ले लेना। नर्मदा विंध्याचल और सतपुड़ा के बीचों बीच बहती है। नर्मदा के साउथ में सतपुड़ा है तो ऊपर विंध्याचल, और ताप्ती नदी तो सतपुड़ा के बीचों बीच बहते हुए मध्य प्रदेश से निकल के महाराष्ट्र में बह के गुजरात में जाकर सूरत के बगल में मिल जाती है खंभात की खाड़ी में। गांधी जी द्वारा सत्याग्रह सभा की स्थापना कब की गई थी? बताओ जल्दी से। गांधी जी द्वारा सत्याग्रह सभा की स्थापना कब की गई थी? 1912 में, 22 में, 25 में, 19 में। सत्याग्रह सत्याग्रह 1917 में इन्होंने चंपारण सत्याग्रह किया। 1918 में इन्होंने अहमदाबाद में मिल लेबर स्ट्राइक में पार्टिसिपेट किया। 1918 में ही यहाँ खेड़ा में सत्याग्रह हुआ। और इन सभी सत्याग्रहों के बाद गांधी जी की तीनों की तीनों इंसिडेंट से काफी लोकप्रियता बढ़ गई थी। अब तीनों की तीनों से लोकप्रियता बढ़ गई तो गांधी जी ने 1919 में कहा हम बनाएंगे सत्याग्रह सभा। अब सत्याग्रह सभा बनी 1919 में। 1919 में ही जलियांवाला बाग, 1919 में ही हंटर कमीशन, चेम्सफोर्ड के समय पर ही रॉलेट एक्ट भी आया और 1919 में ही खिलाफत कमेटी भी बनी। इतनी सारी चर्चाएं हैं जो पूछी जाती हैं एग्जाम में। बताओ जल्दी से, मित्र मेला एक क्रांतिकारी संगठन था जिसकी स्थापना वीर सावरकर द्वारा कौन से वर्ष में की गई थी? वीर सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर, किसी के लिए हीरो तो किसी के लिए विलन। समझ ही नहीं आता इतिहास इनकी विवेचना किस तरह से करता है। हालांकि इन्होंने भी अपने जीवन में बहुत यातनाएं झेली भारत को आजाद कराने के लिए। विचारधाराएं सबकी अलग अलग हो सकती हैं। यदि नेहरू जी की विचारधारा देखें तो वो अलग थी, गांधी जी की अलग थी, सुभाष चंद्र बोस जी की अलग थी, आज़ाद जी की अलग थी, भगत सिंह जी की अलग थी और सुखदेव जी, राजगुरु जी, इन सब की अलग अलग विचारधाराएं थी। तो भाई एक बात तो है ना कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि हर कोई एक ही हिसाब से चले। ये है विनायक दामोदर सावरकर और इनके ऊपर आने वाली है एक मूवी, और उस मूवी का नाम क्या है दोस्तों? तो मूवी का नाम है, याद रखिएगा, सावरकर। कब? सही उत्तर हो जाएगा 1899। एक बात बताइए, गेटवे ऑफ इंडिया की प्रसिद्ध संरचना को डिजाइन करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? गेटवे ऑफ इंडिया की प्रसिद्ध संरचना, गेटवे ऑफ इंडिया वास्तव में हमारे द्वितीय विश्व युद्ध में जो भारतीय शहीद हुए थे उन भारतीय शहीदों को ऑनर भी देने के लिए बनाया गया था। और गेटवे ऑफ इंडिया है मुंबई में। अच्छा, दिल्ली में कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए ये जो दिल्ली है ना, दिल्ली में है इंडिया गेट। क्या है? India gate. इसका डिजाइनर यही है, एडवर्ड लुटियंस। इंडिया गेट और आसपास का जो प्रेसिडेंट हाउस वगैरह है उन सबको डिजाइन करने वाला लुटियंस ही है। आप देखोगे थोड़ा सा ब्रिटिश आर्किटेक्चर है, है ना, ब्रिटिश आर्किटेक्चर है हिंदुस्तान की लोकसभा राज्यसभा का। तो ये जो ब्रिटिश आर्किटेक्चर है ये लोगों ने मुरैना के चौसठ योगिनी मंदिर से लिया था। अब उसके बाद तो नई पार्लियामेंट बन गई है। अब नई पार्लियामेंट को टाटा ने विस्टा प्रोजेक्ट के तहत बनाया है। फिलहाल दिल्ली को कहा जाता है इस एरिया को लुटियंस दिल्ली, आज भी कहते हैं लुटियंस दिल्ली। आपने सुना होगा ये लुटियंस दिल्ली पता है काहे कहते हैं? लुटियंस दिल्ली इसलिए कहते हैं क्योंकि एडवर्ड लुटियंस था। ऐसा मत सोचिएगा कि लुटियंस दिल्ली का मतलब लुटेरे रहते हैं इसलिए। वो एक पान सिंह तोमर मूवी आई थी इरफान खान की, उसमें बोला गया कि आप कब से डकैती कर रहे हैं, तो कहता है डाकू थोड़ी हैं जनाब, हम तो बागी हैं, डाकू तो पार्लियामेंट में होते हैं। <laughs> है ना। चलो चलो आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़कर द जॉर्ज विटेट है, जॉर्ज विटेट आप लोगों ने गेटवे ऑफ इंडिया देखा है? यदि नहीं देखा है तो एक बार देखिए, गेटवे ऑफ इंडिया इस तरह का दिखता है और ये अरब सागर के तट पर बना हुआ है मुंबई में। अरब सागर के तट पर आप गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई की तरफ से अरब सागर की तरफ देख रहे हैं। अगर आप अरब सागर की तरफ से मुंबई की तरफ देख रहे होते तो आपको बहुत खूबसूरत से नज़ारे मिलते ताज होटल वगैरह के। आगे बढ़ा जाए दोस्तों, सेशन में लाइक बढ़ाइए, बिना लाइक के काम नहीं चलता। अटेंडेंस है लाइक आपकी। बताओ जल्दी से, बैथोलिथ और लैकोलिथ किसके रूप है भैया? अवसादी शैलें हैं, आग्नेय शैलें हैं, रूपांतरित शैलें हैं या बहुरूप दर्शक शैलें हैं? हम आपको एक बात बताएं, लावा अगर जो मैग्मा के रूप में पृथ्वी के अंदर रहता है, वो मैग्मा अगर पृथ्वी के अंदर है ठंडा हो जाए ना तो आग्नेय शैलें बनती हैं, आग्नेय चट्टानें। और अगर वो पृथ्वी के अंदर ही ठंडा हो गया, वहीं पृथ्वी के अंदर ही चट्टान बना दिया, तो भैया या तो ग्रेनाइट बन जाएगा, है ना, या तो ऑब्सीडियन बन जाएगा, या तो प्यूमाइस बन जाएगा। आग्नेय शैलों में बैथोलिथ और लैथोलिथ वास्तव में स्ट्रक्चर है। कैसे देखो, जैसे यहां से निकला ये लावा, ये देखिए, अब ये जो लावा है, ये लावा मतलब मैग्मा जिसे कहते हैं, मैग्मा देखो अगर सीधे सीधे ऐसे डंडा सा खड़ा हो गया तो डाइक है, ठीक है, ऐसे एकदम लेटे लेटे बड़ी सी चट्टान बन गई तो लैकोलिथ है, एकदम पटिया सी बन गई तो उसको क्या कहते हैं, पटिया सी को हम कहते हैं सिल, और सीधा सीधा खड़ा तो डाइक। बैथोलिथ का मतलब पूरा पूरा बेस। अब एक बात बताइए, आप लोगों ने कभी गांव में सुना है कि यार वो सिल्ली ला के रख दो? आप लोगों ने सुना होगा ना, गांव वाले बोलते हैं कि यार बर्फ की सिल्ली ले आओ भैया। <laughs> कभी कभी बोला जाता है गांव में कि भैया बर्फ की सिल्ली ले आइए, सुना है कि नहीं सुना है ये बताओ? बर्फ की सिल्ली, वो जो बर्फ की सिल्ली होती है ना बाबू, वो बर्फ की सिल्ली वास्तव में यही है। सिल का मतलब पटिया जैसी, एकदम बड़ी सी, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, आगे चल करके एक और प्रश्न, भूपर्पटी पर निकला एक ब्लॉक जिसके आसपास की जमीन धंस चुकी है उसे क्या कहते हैं? भूपर्पटी के आसपास जो ब्लॉक निकला है उसकी जमीन धंस चुकी है तो उसको क्या कहेंगे, बताइए जल्दी से, है ना, जल्दी बताओ। भूपर्पटी पर एक ब्लॉक जिसके आसपास की जमीन धंस गई है, हॉस्ट कहते हैं, मैदान कहते हैं, पठार की पर्वत। ये थोड़ा कठिन प्रश्न है दोस्तों, इसका सही आंसर आप देख लीजिएगा, सही आंसर होने वाला हॉस्ट कहते हैं। होता क्या है ये देखो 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 देखो, इतना बढ़िया प्रश्न और एक्सप्लेनेशन लेके आएंगे ना, आपको जीवन भर कभी नहीं भूलेगा, जीवन भर ना, जीवन भर एकदम याद रहेगा। और मैं तो हमेशा कहता रहा हूं, जयशंकर प्रसाद जी कहते हैं, वह पथ क्या पथिक कुशलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल न हो, नाविक की धैर्य कुशलता क्या, यदि धाराएं प्रतिकूल न हो। अगर धाराएं प्रतिकूल नहीं हैं तो नाविक कहेगा।
और वह पथ क्या या वो पथिक की कुशलता क्या जिस पथ पर कांटे ना हो। अगर कांटे हैं, अंगारों से निकल करके चल करके मंजिल तक पहुंचने की शक्ति है तो आप जीवन में कुछ भी कर सकते हैं। इसी प्रकार नाविक का उदाहरण देकर उन्होंने बताया है कि जैसे नाविक प्रतिकूल धाराओं में यदि नाव को ले जाए और बढ़िया से चला के निकले तो वो नाविक है, नहीं तो ऐसे नॉर्मल फ्लो के साथ तो मरी हुई मछली भी बह जाती है। समझ रहे हो आप? कहा जाता है ना कि clear sky never makes good pilots, clear road never makes good drivers. In the same way people who just live in comfort zone will never be able to become the good leader, the good person, the refined personality नहीं निकलती। ये देखिए, अगर अप फॉल्ट हो जाए, मतलब एक हिस्सा जो है वो एक हिस्सा ऊपर की तरफ निकल आए दूसरे के अपेक्षा, तो उसको हॉस्ट कहते हैं, और जो घुसा हुआ हिस्सा है उसको ग्रैबन कहते हैं। ये ब्लॉकिंग की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है? ब्लॉकिंग की वजह से। चक्रवातों को हरिकेन कहां कहते हैं भैया? अच्छा, चक्रवातों को जैसे हमारे भारत में आया तो उसको भोला नाम दे दिया, जल नाम दे दिया, चक्रवातों को और भी नाम दे देते हैं, जैसे हमारे यहाँ नाम दे दिया जाएगा भोला और जल तो है ही, हुदहुद नाम आ जाएगा। आओ पाकिस्तान में चक्रवात आता है तो उसका नाम लैला मजनू ऐसे टाइप के रखे जाते हैं। मतलब सही बता रहे हैं हम, पाकिस्तान में जो चक्रवात है ना, वो चक्रवातों के नाम भी लैला मजनू टाइप के होते हैं। तो अजीब किस्सा है कायदे से कहा जाए तो। खैर, चक्रवातों को हरिकेन कहाँ कहेंगे तो याद रखिए मैक्सिको की खाड़ी के आसपास वाले क्षेत्रों में कहते हैं। कहे कि चाइना में तो चक्रवातों को, अच्छा देखो सी आ गया ना इसका आंसर, ठीक है। देखो यहां ध्यान दो, ये अटलांटिक ओशियन है, अटलांटिक ओशियन के आसपास वाले क्षेत्र में चक्रवात जो उठते हैं उनको हरिकेन कहा जाता है। मतलब हरिकेन के नाम होंगे, जैसे हमारे यहाँ चक्रवातों के नाम होते हैं। चक्रवात इसको कहाँ कहते हैं? हिंद महासागर में। हिंद महासागर में इसको चक्रवात साइक्लोन कहते हैं। और यही चीज अगर प्रशांत महासागर में आए, ऊपर के क्षेत्र में, दक्षिणी चीन सागर और पूर्वी चीन सागर में, तो उसको टाइफून कहा जाता है। महाबंडुला किस सेना का महान सेनापति हुआ करता था बताइए? 19वीं शताब्दी की शुरुआत में महाबंडुला ने अंग्रेजी सेना के छक्के छुड़ा दिए थे। और महाबंडुला कौन सी सेना का महान सेनापति? 1825 में बहुत बड़ी चीज, बहुत बड़ी चीज इन्होंने की थी। इनका इतिहास मैं लेकर के आऊंगा एक बार ना, मैं ऐसी कोई अनटोल्ड हिस्ट्री की सीरीज लेकर के आऊंगा। अनटोल्ड हिस्ट्री की सीरीज में आपको बढ़िया इतिहास जानने को मिलेगा, समझ आएगा कि कैसे भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने, भारत के मध्यकालीन भारत में सभी वीर योद्धाओं ने, सभी शूरवीर सूरमाओं ने कैसे भारत के इतिहास को पलट दिया। आपको कहानी जानने को मिलेगी कैसे एक तीर ने पलट करके रख दिया था इतिहास। अगर वो तीर जाकर हेमू की आंख में ना लगा होता 1556 के द्वितीय पानीपत के युद्ध में, तो शायद भारत के इतिहास में मुगल ही ना होते। बहुत सारी कहानियां हैं जिन्होंने वास्तविक इतिहास को पलट करके रख दिया है। बताएंगे जरूर आपको, एक सीरीज लेकर के आएंगे आप लोग, ये फुर्सत हो जाइए एग्जाम से। उसके बाद दोस्तों यहां सही आंसर क्या हो जाएगा? बर्मा।
बर्मा की सेना का महान सेनापति जिसका नाम था महाबंडुला। ये आप देख पा रहे हैं जो तस्वीर, ये वास्तव में महाबंडुला की ही है। कहां चले गए महाबंडुला? ये हैं, ये ये महाबंडुला जी की ही तस्वीर है। और दोस्तों है ना, ये ये याद रखिएगा, <coughs> He was the commander-in-chief of the Royal Burmese Armed Forces from 1821 to 1825. First Anglo-Burmese War. Key figure in Konbaung dynasty. Policy of expansionism in Manipur and Assam ultimately resulted in the war and beginning of the downfall of the dynasty. General who died in action is celebrated as a national hero by the Burmese for their resistance to the British. भाई ब्रिटिश को रोका। देखो इतिहास आपका आकलन इस बात से नहीं करता कि आपने कितने युद्ध जीते, इतिहास आपका आकलन इस बात से करेगा कि आपने सामने वाले चाहे जितनी फोर्स रही हो, चाहे जितना संख्या बल रहा हो, आप उसको हराने के लिए क्या उठ खड़े हुए, आपने अपने लोगों को संरक्षित करने के लिए क्या वो स्टेप लिया जिस स्टेप से आपको महान कहा जाए इतिहास में। महाराणा प्रताप क्यों महान है? क्योंकि वो अकबर जैसे बड़ी सेना के सामने खड़े थे। पोरस क्यों महान है? क्योंकि वो सिकंदर जैसी बड़ी सेना के सामने खड़े थे। छत्रपति शिवाजी महाराज क्यों महान है? क्योंकि औरंगजेब की बड़ी सेना के सामने खड़े थे। वीर छत्रसाल बुंदेला क्यों महान है? क्योंकि वो औरंगजेब की बड़ी सेना के सामने खड़े थे। इस प्रकार रावल रत्न सिंह क्यों महान है? क्योंकि वो अलाउद्दीन खिलजी की बड़ी सेना के सामने खड़े थे। हमीर देव सिंह क्यों महान है? वो इसलिए क्योंकि वो अलाउद्दीन खिलजी की बड़ी सेना के सामने खड़े थे। सिंह सुवन सतपुरुष वचन कदली फल एक बार, तिरिया तिल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। सुनते हो आप इतिहास की कहानियां दोस्तों। आधुनिक भारत के निर्माण के लिए अंग्रेजी भाषा के माध्यम से साहित्य और विज्ञान में शिक्षा पर दो जोर देने वाले पहले व्यक्ति कौन हुआ करते थे? तो पहले व्यक्ति याद रखिएगा वो थे राजा राम मोहन रॉय। राजा राम मोहन रॉय को कहा जाता है भारतीय पुनर्जागरण का जनक। एक बार जल्दी से राजा राम मोहन रॉय के बारे में थोड़ी थोड़ी चर्चाएं कर लेते हैं जो परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। क्या कहा जाता है इनको, ये याद रख लीजिएगा, इन्हें कहा जाता है भारतीय पुनर्जागरण का जनक। सबसे पहला क्वेश्चन, भारतीय पुनर्जागरण का जनक, फादर ऑफ इंडियन रेनेसेंस। दूसरा पॉइंट जो इनके बारे में है वो ये है कि 1815 में इन्होंने आत्मीय सभा बनाई, आत्मीय सभा। फिर उसके बाद तीसरा पॉइंट इनके बारे में पूछा जाता है, 1828 में इन्होंने याद रखिए ब्रह्मो समाज बनाया। कौन सा? ब्रह्मो समाज। चौथा पॉइंट ये पूछा जाता है कि 1829 में इन्होंने 1829 में इन्होंने सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम खत्म किया। तो सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम लाकर सती प्रथा को खत्म किया। हालांकि यहां पर विलियम बेंटिक की भी बड़ी भूमिका रही। विलियम बेंटिक उस समय पर बंगाल का गवर्नर जनरल हुआ करता था, जो 1833 के बाद भारत का गवर्नर जनरल, पहला गवर्नर जनरल बना। पांचवा पॉइंट इनके बारे में यह है कि इन्हें राजा की उपाधि किसने दी? तो राजा की उपाधि इन्हें दी थी अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय एक मुगल बादशाह हुआ करता था। छठवां पॉइंट इनके बारे में पूछा जाता है कि 1820 में इन्होंने कौन सी मैगजीन निकाली? तो दोस्तों याद रखिएगा संवाद कौमुदी। और संवाद कौमुदी कौन सी भाषा में थी? तो याद रख लीजिए बंगाली भाषा में। उसके बाद सातवां पॉइंट ये पूछा जाता है कि इन्होंने 1821 में कौन सी मैगजीन निकाली? तो उसका नाम था मिरात उल अकबर। क्या नाम था दोस्तों? याद रख लो, मिरात उल अकबर।
भूलना मत। और मिरातुल अकबर कौन सी भाषा में थी, तो यह भी याद रखिए ये फारसी भाषा में हुआ करती थी। कौन सी भाषा है भैया? फारसी भाषा। अब इसके अलावा आगे चल करके आठवां पॉइंट जो है यहां पर, आठवां पॉइंट ये जरूर याद रखना कि आठवां पॉइंट इन्होंने एक किताब लिखी थी और इनकी किताब का नाम क्या था? इनकी किताब का नाम था अ गिफ्ट टू मोनोथीस्ट्स। क्या है? अ गिफ्ट टू मोनोथीस्ट्स। इतनी जानकारियां आप याद रखोगे? जल्दी से बताओ, इतनी जानकारियां याद रखोगे? भारतीय पुनर्जागरण का जनक, फादर ऑफ इंडियन रेनेसेंस, आत्मीय सभा 1815, ब्रह्मो समाज 1828, सती प्रथा उन्मूलन या Sati abolition act 1829 with the help of William Bentinck, Raja title was given by Akbar second who was a Mughal emperor, 1820 magazine called Sambad Kaumudi in Bengali, 1821 Miratul Akbar magazine in Farsi language, A Gift to Monotheists is a book written by Raja Ram Mohan Roy. ये सब पूछा जाता है परीक्षा में, ये सब पूछा जाता है परीक्षा में। स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट स्क्रीनशॉट लो। चलो स्क्रीनशॉट डन हो तो जल्दी से लिखो डन स्क्रीनशॉट, और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, है ना। जल्दी से लिखो डन और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। एकेश्वरवादी हुआ करते थे ये, एक ईश्वर में सहारा रखते थे। तो चलो राजा राम मोहन रॉय, डन स्क्रीनशॉट, बहुत अच्छे। पीडीएफ कैसे डाउनलोड होगा ये हम बता देंगे आपको दीपिका, टेंशन मत लो डियर। चलो आगे चलते हैं। आगे चल करके एक और प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका में 21 वर्ष से अधिक प्रवास, है ना, 21 वर्ष से अधिक प्रवास के बाद गांधी जी कौन से सन में भारत लौटे थे? After over 21 years stay in South Africa, Gandhi ji return to India in. देखो गांधी जी लौटे थे 9 जनवरी को, और 9 जनवरी को लौटे थे, ये कौन सी ईयर में लौटे थे ये तो आप बताइए, 19, 15, 16, 17। पर 9 जनवरी को अभी भी प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। किसके रूप में मनाते हैं बाबू? याद रखिएगा प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में। और ये जो प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसके बारे में एक बात तो जानते हो, वो ये है कि इसे इंग्लिश में कहते हैं एनआरआई डे। क्या कहते हैं बाबू? याद रखिएगा प्रवासी भारतीय दिवस, और प्रवासी भारतीय दिवस को कहा जाता है नॉन रेजिडेंट इंडियन डे। बहुत अच्छे, very nice, very nice dear students. 1915 है, इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अब एक बार सेशन को शेयर करो यार, अब जल्दी से 1000 के आंकड़े के ऊपर, फिर 2000 के आंकड़े के ऊपर, थोड़ा मजा आया, ऐसे नहीं मजा आएगा, ऐसे चर्चा करने में मजा नहीं आता। आगे बढ़ा जाए, एक और प्रश्न है, Sepoy mutiny of 1857 occurred during the governor generalship of. कौन था वो गवर्नर जनरल जिसके समय पर सिपाही सैन्य विद्रोह हुआ अठारह सौ सत्तावन का? बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी।
ना। बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। अठारह सौ सत्तावन, very good very good dear students, अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन में लॉर्ड कैनिंग, कैनिंग के समय पर ये अठारह सौ सत्तावन की सिपाही क्रांति हुई। अच्छा, आप में से बहुत सारे लोग हैं कहते हैं सर इनको लॉर्ड मत कहा करो। एक बात बताएं आपको, ये जो लॉर्ड है ये लॉर्ड अंग्रेजी का शब्द है। लॉर्ड का मतलब होता है सर्वोच्च, लॉर्ड का मतलब सर्वोच्च होता है और कुछ नहीं। तो जो सर्वोच्च है उसको लॉर्ड कहते हैं। तो जब अदालतों में माई लॉर्ड कहा जाता है तब तो आपको तकलीफ नहीं होती। जब ब्रिटेन में, ब्रिटेन की उच्च सदन, जो ब्रिटेन की पार्लियामेंट है उसके उच्च सदन का नाम ही हाउस ऑफ लॉर्ड्स है, तब आपको तकलीफ नहीं होती। लेकिन एक बात बताइए, इस लॉर्ड शब्द का उपयोग आप अपने भगवान के लिए क्यों कहते हैं? मतलब आप शिवजी के लिए लॉर्ड शिवा क्यों कहते हैं भैया? शिवजी लॉर्ड थोड़ी हैं, शिवजी अंग्रेजी में थोड़ी थे, शिवजी तो भारत में थे। अगर शिवजी अंग्रेजी में नहीं थे तो यह बात तो आप समझ जाओगे ना कि शिवजी जो है वो तो हमारे परमात्मा हैं और परमात्मा अंग्रेजी में कोई शब्द नहीं है। तो लॉर्ड कह के आप शिवजी की अवहेलना ना करें, शिवजी लॉर्ड ना है, है ना, शिवजी तो लॉर्ड से भी बढ़कर हैं। तो ये लॉर्ड इनको कहो तो ठीक है, समझ में आता है, लेकिन शिवजी को लॉर्ड कहो तो ये मेरे समझ में आज तक नहीं आया। तो आपको जो ये भगवान लग रहे हैं लॉर्ड, ये मुझे समझ में नहीं आया कि लॉर्ड जैसा कोई शब्द ना संस्कृत में ना हिंदी में। अब संस्कृत और हिंदी में कोई शब्द ही नहीं है तो तुम जबरदस्ती क्यों ले आए, ये बताओ। हैं, इनको आप डीटी कहो तो समझ में आता है, D E I T Y, डीटी, डीटी बोलते हैं, ये सही शब्द है इनके लिए। क्या बोलते हैं इनको? D E I T Y. आज देखो, आज पढ़ो, आज समझो, इनको कहते हैं डीटी शिवा, है ना। Shivji is a deity, lord नहीं है वो। लॉर्ड उनको छोटा कर रहे हो आप शिव जी को। क्या है ये? परमात्मा है। तो भैया याद रख लेना, कैनिंग के आगे लॉर्ड लगाओ तो कोई दिक्कत नहीं मुझे, लेकिन अगर तुम शिवजी के आगे लॉर्ड लगाओगे तो मुझे दिक्कत है, है ना, तो मुझे दिक्कत है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ करके भैया कैनिंग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, और इसी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन को ठीक ना समझ करके ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ से प्रशासन लेकर ब्रिटिश सरकार के हाथ में सौंप दिया गया। अब आगे बताइए, Hindustan Socialist Republic Association HSRA की स्थापना कब हुई थी? बताइए जल्दी से। एचएसआरए, एचएसआरए जल्दी से बताइए। HSRA Hindustan Socialist Republic Association, Hindustan Socialist Republic Association की स्थापना कब हुई थी, किस वर्ष में हुई थी? एक यहां स्टूडेंट है अनुभव प्रताप सिंह, आए अचानक से और कह रहे हैं रिकॉर्डेड तो नहीं है ना?
हे भगवान, हे लोगों, हे मेरे स्टूडेंट्स, है ना, मेरे विद्यार्थियों, क्यों तुम अपने ऊपर इतना बड़ा लांछन ले लेते हो आकर के? <laughs> चलो तो भैया हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना हुई थी 1928 में। एक बात याद कर लो बड़े ध्यान से, वो याद यह है कि सचिंद्र सान्याल, यहां पर इनका नाम जरूर रख लो, सचिंद्र सान्याल साहब का। सचिंद्र सान्याल जो थे 1924 में एचआरए स्थापित करे थे, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन। फिर उसके बाद शहीद आजम भगत सिंह, और शहीद आजम भगत सिंह के साथ साथ पंडित जी, पंडित जी यानी कि चंद्रशेखर आजाद, पंडित जी चंद्रशेखर आजाद ने 1928 में स्थापित की थी HSRA, Hindustan socialist republic association. एक बात बताओ दोस्तों, आप लोगों को, है ना, आप लोगों को यह बात तो अच्छे से समझ में आ रही होगी ना कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के स्थापक भगत सिंह जी 23 वर्ष की उम्र में लड़ते लड़ते फांसी में झूल गए, हंसते हंसते फांसी में झूल गए, फांसी के फंदे को चूम लिया। आप लोगों को नहीं लगता कि 23 वर्ष की उम्र में कुछ इस तरह का जोश और जज्बा आप लोगों के अंदर भी होना चाहिए एग्जाम निकालने के लिए? आपको क्या लगता है हल्के में एग्जाम निकाल लोगे आप? नहीं, मेहनत इतनी करो कि आसपास वाले आपसे इंस्पायर्ड हो जाएं। क्या हो, आसपास वाले आपके साथ इंस्पायर्ड हो जाएं। और अगर आपसे इंस्पिरेशन आसपास वाले नहीं ले रहे हैं तो फिर आपके जीवन का कुछ खास मतलब नहीं निकलता। यह बात आप जान लीजिए। यदि आप इस दुनिया में साधारण परिवार में जन्मे हैं, साधारण व्यक्ति हैं, तो इसमें आपकी गलती नहीं, लेकिन आप मर साधारण रूप से रहे हैं तो आपकी 100% गलती है। आप यदि लोगों के जीवन में परिवर्तन नहीं ला पा रहे तो फिर आपके इस जीवन में मानव रूप में, मानव योनि में जन्म लेने का कोई खास मतलब नहीं निकलता। कम से कम लोगों के जीवन में परिवर्तन न लाइए तो उन्हें प्रभावित जरूर कीजिए, उन्हें इंस्पायर कीजिए, उन्हें प्रेरित कीजिए और बेहतर बनने के लिए। इस दुनिया में अच्छाई बहुत कम है, आपका काम है अच्छाई बढ़ाइए, बढ़ाइए, समझ रहे हैं? चलो तो भैया यहां 1928 में एक व्यक्ति कह रहा है मेरे जज्बातों से वाकिफ है कुछ इस कदर कलम मेरी, मैं इश्क भी लिखना चाहूं तो इंकलाब लिख जाता हूं। भगत सिंह जी सोच रहे हो आप कौन वो व्यक्ति हैं? मेरे जज्बातों से वाकिफ है कुछ इस कदर कलम मेरी, मैं इश्क भी लिखना चाहूं तो इंकलाब लिख जाता हूं। 23 वर्ष का लड़का। आज हम कमेंट सेक्शन में देखते हैं, कमेंट सेक्शन में आकर के लोग लिखते हैं, है ना, एक किसी लड़की के नाम लिख देंगे और बोलेंगे कि I love you. ऐसा नहीं चलता। <laughs> यहां देखिए 23 साल के लड़के क्या कर रहे थे हमारे देश के लिए। आगे चला जाए, एक और प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने किस दिन को डे ऑफ डिलीवरेंस के रूप में मनाया था? तो भैया देखिए मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? AIML, all India Muslim League, हाथ में लोटा मुंह में पान, लेके रहेंगे पाकिस्तान। <laughs> तो देखो देखो तीस दिसंबर 30 दिसंबर 1906 को नवाब सलीमुल्लाह खान, आगा खान, इन सब लोगों ने मिलकर के स्थापना की थी मुस्लिम लीग की। ठीक है भैया, चश्मा से बड़ी दिक्कत है हमारे स्टूडेंटों को।
ठीक है, चलो आगे बढ़े। अब बताओ, है ना, अब बताओ, यहां पर ध्यान दो और थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा चर्चा करके बताओ कि क्या सही उत्तर होने वाला है। ठीक है ना, चर्चा करो, बताओ क्या सही उत्तर होने वाला है। तो डे ऑफ डिलीवरेंस का मैं कुल मिला के आपको चर्चा बता देता हूं। 1938 से लेकर के और लगभग माहौल बन गया था कि द्वितीय विश्व युद्ध होगा। उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध शुरू भी हो गया। ब्रिटेन के खिलाफ जर्मनी ने मोर्चा खोल दिया। अब ब्रिटेन को सैनिकों की जरूरत थी, भारतीय सैनिकों को ले जाकर के द्वितीय विश्व युद्ध में झोंक दिया गया। जब भारतीय सैनिकों को द्वितीय विश्व युद्ध में झोंका गया तो भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इस चीज के पूरे खिलाफ थी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सरकारें ऑलरेडी पांच अलग-अलग प्रांतों में चल रही थी। पांचों की पांचों प्रांतों से सरकारों ने इस्तीफा दे दिया। इसलिए मुस्लिम लीग बड़ी खुश हुई कि वाह बहुत अच्छा हुआ। मुस्लिम लीग बहुत खुश हुई। 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को उन्होंने कहा यह है डे ऑफ डिलीवरेंस। देख रहे हो दोस्तों, भारतीयों को ले जाकर के अंग्रेज अगर किसी द्वितीय विश्व युद्ध जैसी जगह पर झोंकते हैं और फिर कांग्रेस की सरकारें अपने अपने प्रांतों में इस्तीफा देती हैं तो खुश कौन हो रहा है? Day of deliverance. और फिर उसके बाद 1940 में कराची में अधिवेशन करे और कराची में अधिवेशन करके मुस्लिम लीग वालों ने कहा हाथ में लोटा मुंह में पान लेके रहेंगे पाकिस्तान। एक बात बताओ दोस्तों, आपको लगता है ये लोग जो मुस्लिम लीग बनाने वाले थे, ये लोग भारत के साथ रहते? आज आप बात करते हो अखंड भारत की, अखंड भारत में आप पाकिस्तान लेने की बात करते हो, पाकिस्तान को खुद में शामिल करवाने की बात करते हो। 1940 में जो आपके साथ नहीं रहना चाहते थे आज आप उनको साथ में रखोगे? कितना बड़ा देश का रिसोर्स वहां चला जाएगा उनको संभालने में। भैया वो चले गए ना, thank God चले गए। जितने पाकिस्तान चले गए ठीक हुआ चले गए, उनको छोड़ दो उनकी जगह पे। मैं नेतागिरी की बात कर रहा हूं, जो नेता नगरी थी, हमारे साथ ना आए तो बेहतर है भैया, हम ऐसे ही खुश हैं, अपने ही अपने में ही खुश हैं। तो <laughs> चलो आगे बढ़ा जाए। ये बताइए, पहली woman president Indian National Congress की कौन हुआ करती थी? 1917 में अधिवेशन था। 1917 के अधिवेशन में कलकत्ता के अधिवेशन की पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष, तो पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष तो वास्तव में एनी बेसेंट ही थी। एनी बेसेंट कहां से आई थी एक बार पूछा गया था, तो ये याद रखिएगा। एनी बेसेंट वैसे तो खैर इंग्लैंड आयरलैंड से थी, ये आयरिश महिला कहा जाता है इनको। अब आगे चल करके, है ना, आगे चल करके भैया सरोजिनी नायडू जी का भी नाम आता है। तो यहां पर सरोजिनी नायडू जी के नाम के साथ एक बात जरूर याद कर लीजिएगा, ये पहली भारतीय महिला है। कौन है ये? पहली भारतीय महिला है जो 1924 के कानपुर सेशन की अध्यक्ष बनी। कानपुर में इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था। सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की गवर्नर भी बनी थी, पहली महिला गवर्नर थी आजादी के बाद, और इन्हें कहा जाता था भारत कोकिला। इन्हें क्या कहते थे? इन्हें भारत कोकिला कहते थे, या इन्हीं को इंग्लिश में कहेंगे हम नाइटिंगल ऑफ इंडिया। इन्हें क्या कहा जाता था दोस्तों? Nightingale of India. आगे बढ़े, एक और प्रश्न, चलो आगे बढ़े, एक और प्रश्न करें। अरे दीपिका जी गॉड वॉड मत कहिए, हम ऐसे ही ठीक हैं। <laughs> चलो आगे बताओ, ये बताओ कि who among the following was the last Mughal emperor to be deported to Rangoon after the revolt of 1857। और यहां आपको कहानी सुननी पड़ेगी दोस्तों, एक कहानी बड़ी शानदार सी है। मेरठ में जितना भी आर्टिलरी का, मेरठ की छावनी में जितना भी तोपों का इंचार्ज था वो सभी भारतीय सैनिक ही थे। तो जब भारत के भारत की विभीषिका में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति लिखी जा रही थी तो भारत के सभी के सभी लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कूद पड़े। मेरठ की छावनी की तरफ बढ़ते हुए भारतीयों पर अंग्रेजों ने तोप चलाने का ऑर्डर दे दिया, पर तोप चलाने वाले तो भारतीय सैनिक ही थे अंग्रेजों की सेना में। उन्होंने तोप का गोला घुमाया और अंग्रेजों की तरफ ही फायर कर दिया। अंग्रेज में छोड़ के भाग गए मेरठ वेरठ। अब जब अंग्रेजों में मेरठ छोड़ के भाग गए तो मेरठ आजाद हो गया। अब भारतीय लोग बैठ के सोच रहे हैं कि यार अब क्या किया जाए भाई, मेरठ तो आजाद हो गया, अब पूरे देश को आजाद करवाएंगे, लेकिन पूरे देश में फिर शासन कौन करेगा, अभी तो ब्रिटिश लोग कर रहे हैं। तो किसी ने समझाया कि अरे वो पहले बाबर अकबर हुमायूं हुआ करते थे, उन्हीं में से मुगल बादशाह शासन करेगा। तो कहा अच्छा कौन है मुगल बादशाह? तो बताया कि वो बहादुर शाह जफर है, वो है अभी आजकल लाल किले में रह रहे हैं। तो बहादुर शाह जफर के पास 11 मई अठारह सौ सत्तावन की सुबह सुबह ये मेरठ के सभी सैनिक पहुंच गए। बहादुर शाह जफर के दरबान से संदेश भिजवाया, कहा जफर साहब को बुलाइए। जफर आए बाहर हुक्का गुड़गुड़ाते हुए, क्या हो गया भैया? उन्होंने बताया कि बादशाह हिंद, आपको हम दोबारा बादशाह हिंद बनाएंगे। उन्होंने कहा ना बिल्कुल नहीं, मैं पेंशन पा रहा हूं अंग्रेजों से, एंजॉय कर रहा हूं अपनी जिंदगी, तुम लोगों के चक्कर में मैं अपनी जिंदगी में आग नहीं लगाने वाला। उन्होंने कहा कैसी बात कर रहे हैं हुजूर? कहीं ना ना, एक शायरी सुनो, न किसी की आंख का नूर हूं, न किसी के दिल का करार हूं, जो किसी के काम ना आ सके मैं वो एक मुश्ते गुब्बार हूं। तो ये लोग बोल रहे हैं नहीं समझ में आई, दोबारा सुनो, न किसी की आंख का नूर हूं, न किसी के दिल का करार हूं, जो किसी के काम ना आ सका मैं वो एक मुश्ते गुब्बार हूं। ये शायरी मैं नहीं कहता, ये शायरी बहादुर शाह जफर की है, ओरिजिनली बहादुर शाह जफर की है। सैनिक कह रहे हैं अरे यार क्या बताऊं, दरबान को बोला महारानी को बुलाओ यार। दरबान गया, महारानी को बुला के लाया, महारानी को समझाए, बोले यार कैसी बात कर रहे हैं आप, बादशाह हिंद बनाना चाहते हैं इनको, ये कह रहे हैं नहीं बनेंगे, पेंशन में पल रहे हैं, ठीक है, पूरे बादशाह जो मिलेगी हिंदुस्तान की वो कम है क्या? तो मल्लिका कह रही हमको क्या मिलेगा? कहना आप मल्लिका हिंद बनेंगी। तो मल्लिका ने कान टाइट कर दिए, मल्लिका ने कान पकड़ खींच दिए बहादुर शाह जफर के, कहा चलो। फिर बहादुर शाह जफर ने वो दूसरी क्रांति लड़ ली। अच्छा दूसरी क्रांति लड़ी तो वो तो ठीक है, दूसरी क्रांति लड़ने में सबसे बड़ी दिक्कत ये हुई कि दूसरी क्रांति में ये जो हम लोग सुनते हैं बहादुर शाह जफर जिसमें पार्टिसिपेट किया, इस अठारह सत्तावन की क्रांति में। अठारह सत्तावन क्रांति में बहादुर शाह जफर को पकड़ लिया गया और भेज दिया गया रंगून काला पानी में। तो रंगून में बेचारे ने मरते मरते एक शायरी और लिखी कि यार कम से कम हिंदुस्तान में तो दफना देते, कितना बदनसीब है जफर दफन के लिए, दो गज जमीन भी ना मिली कुएं यार में। मतलब मैं इतना बदनसीब हूं कि मुझे दो गज जमीन भी नहीं मिल रही यार कि मुझे हिंदुस्तान में दफना दिया जाए। ठीक है, तो देखो सही आंसर, हाँ सही आंसर क्या होने वाला है दोस्तों, ये सही आंसर इसका होने वाला है अंतिम मुगल सम्राट अठारह सौ सत्तावन में बहादुर शाह द्वितीय हुआ करता था। क्या है ये अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के बाद ये बहादुर शाह वन लिखा हुआ है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये बहादुर शाह वन नहीं है, नहीं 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 नहीं, यहां पर थोड़ा ये बी आंसर करेक्ट करिएगा, ये बी आंसर को करेक्ट करिएगा, बी आंसर नहीं, ये ए आंसर सही होना चाहिए, बहादुर शाह द्वितीय। कौन आंसर सही होना चाहिए? बहादुर शाह द्वितीय। बहादुर शाह द्वितीय अठारह सौ सैंतीस से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक। बहादुर शाह प्रथम ये मुअज्जम है, ये कौन है? ये है मुअज्जम। मुअज्जम वही है जो सत्रह सौ सात से लेकर के सत्रह सौ बारह तक मुगल बादशाह रहा। औरंगजेब के मरने के बाद आजम, मुअज्जम, कामबख्श, ये तीन थे जिनके बीच में लड़ाई हुई थी और उसमें ये मुअज्जम है जो बहादुर शाह प्रथम, शाह आलम प्रथम इसको कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चला जाए, आगे चल करके अगली चर्चा किया जाए। क्या दिक्कत है भाई? अगली चर्चा जो है, अगली चर्चा में हम लोग बढ़ेंगे आगे और बढ़ करके डिस्कस करेंगे बहुत सारी चीजें। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगला प्रश्न आपके सामने जो है, अप्रैल 1930 में नमक कानून को तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक यात्रा का आयोजन किया था किसने? अब देखो अप्रैल में क्या हो रहा था, अप्रैल में है ना, अप्रैल में नहीं, 12 मार्च 1930 को साबरमती से एक व्यक्ति ने यह दांडी यात्रा निकाली और 6 अप्रैल 1930 को नवसारी नाम की जगह पर दांडी, दांडी जगह जो है नवसारी जिले में आती है गुजरात के, वहां जाकर के खुद से नमक बना के चक्के नमक कानून तोड़ दिया। क्या कर दिया? नमक कानून तोड़ दिया। अच्छा, नमक कानून तोड़ा तो वो तो ठीक है, महात्मा गांधी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, अब्दुल गफ्फार खान और दोनों, तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। अच्छा एक बात और, गांधी जी को क्या क्या कहा जाता है? गांधी जी को कहा जाता है महात्मा, गांधी जी को कहा जाता है मलंग बाबा। मलंग बाबा कौन कहते थे? याद रखिएगा, खान अब्दुल गफ्फार खान के लोग नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस के थे ना, तो वहां वाले मलंग बाबा कहा करते थे, क्योंकि खान अब्दुल गफ्फार खान को ये लोग फ्रंटियर गांधी कहा करते थे। एक प्रश्न पूछा जाता है कि ये फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं? पाकिस्तान का अकेला व्यक्ति जिसको भारत रत्न मिला है। आज तक भारत रत्न सिर्फ दो ही व्यक्तियों को मिला है, नेल्सन मंडेला को साउथ अफ्रीका के, या तो फिर खान अब्दुल गफ्फार खान को। खान अब्दुल गफ्फार खान, बाचा खान, आप इनकी कहानी पढ़िए, छह फुट से ज्यादा का अफगान, पठान आदमी, गांधी जी की विचारधारा से प्रेरित, इतना लंबा चौड़ा यूं पठान, गांधी जी की विचारधारा से प्रेरित। तो गांधी जी को क्या कहते हैं? मलंग बाबा कहते हैं। गांधी जी को महात्मा कहते हैं। गांधी जी को कहते हैं नेकेड सेंट। नेकेड सेंट किसने कहा था? नंगा फकीर। नंगा फकीर क्या गया था? विंस्टन चर्चिल। क्या नाम था? विंस्टन चर्चिल, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चल करके हम लोग और भी चीजें करते हैं। और एक बात और बता दूं, आज की व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़ने वाले ये लड़के, है ना, आज की व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़ने वाले लड़के महात्मा गांधी को क्या जाने। अगर मैं यहां खड़े होकर के महात्मा गांधी के बारे में कोई तारीफ कर रहा हूं तो कुछ तो बात होगी उसमें, इसलिए तारीफ कर रहा हूं। पूरा विश्व महात्मा गांधी के नाम से भारत को जानता है। पूरा विश्व कहता है कि महात्मा गांधी वो व्यक्ति है जो हम चाहते हैं कि हमारे देश में पैदा हो। पूरा विश्व सुभाष चंद्र बोस को नहीं कहता कि हमारे यहां पैदा हो। पूरा विश्व नहीं कहता कि भगत सिंह हमारे यहां पैदा हो। पूरा विश्व नहीं कहता है कि हमारे यहां पर जवाहरलाल नेहरू पैदा हो। पर पूरा विश्व यह जरूर कहता है गांधी जी पैदा हो। क्यों भैया? कुछ तो है बात उसमें। आगे बताइए, निम्नलिखित में से किस वर्ष में सर विलियम जोन्स द्वारा कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी? एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने किया था बताइए? 1820 में, 1800 में, सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ सड़सठ में, कौन से वर्ष में? 1924 है कानपुर अधिवेशन, 1925 है कानपुर अधिवेशन। मैंने गलती से 1924 बोल दिया है क्या? मैंने 1924 बेलगाम अधिवेशन था जिसमें महात्मा गांधी थे। एक मिनट, हाँ मुझे बस एक आ, एक तरफ जाने दीजिएगा, रुकिएगा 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 रुकिए रुकिए रुकिए। हाँ यहां पर थोड़ा सा थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, उस मिस्टेक को सही कर लीजिए दोस्तों। 1924 बोल दिया है शायद मैंने, 1924 जो बोला है उसको सही कर लीजिए। कहां पर बोला है मैंने? 1924 नहीं 1925 है, ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। 1924 में पहली बार बेलगाम अधिवेशन हुआ था जिसमें गांधी जी बने थे अध्यक्ष। बेलगाम मतलब कर्नाटक का बेलगाम, आज भी पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगर वो क्वेश्चन मिल जाए तो उसको हम डिस्कस कर दें एक बार फिर से, कोई बात नहीं। हाँ ये देखिए, भारत कोकिला पहली भारतीय महिला, ये 1925 है, इसको मैंने गलती से 24 कह दिया था। 1925 कानपुर अधिवेशन, 1924 में तो बेलगाम अधिवेशन में पहली बार गांधी जी बने थे, ठीक है। चलो आगे बढ़ें, एक और चर्चा आपके लिए अगले प्रश्न के रूप में। सर विलियम जोन्स द्वारा कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी? तो याद रखिएगा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी सन सत्रह सौ चौरासी में। आगे बढ़ा जाए तो ये बताइए, who were the members of cabinet mission? Cabinet mission जो मार्च में आया था, कैबिनेट मिशन कब आया था? कैबिनेट मिशन आया था मार्च में, 29 मार्च में 1946 में। उसके कौन कौन सदस्य हुआ करते थे बताइए जल्दी से।
पैथिक लॉरेंस थे, स्टैफोर्ड क्रिप्स थे, एवी अलेक्जेंडर थे या ऑल ऑफ the above? सभी के सभी। बताएं जल्दी से, एक बार रिफ्रेश करें आप लोग सेशन को, और रिफ्रेश कर लेंगे तो सही हो जाएगा। सभी लोगों से विनम्र निवेदन है कि एक बार सेशन को रिफ्रेश जरूर कर लीजिए दोस्तों। आगे चला जाए। हम्म तो सही उत्तर क्या होने वाला है इसका? सही उत्तर इसका होने वाला है कि पैथिक लॉरेंस भी था, स्टैफोर्ड क्रिप्स भी था, एवी अलेक्जेंडर भी था, तो ऑल ऑफ the above सही आंसर हो जाएगा। अब आगे बताओ, एक और प्रश्न है आपके सामने, भारत के किस राज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमि तटरेखा है? मुख्य भूमि तटरेखा कहने का मतलब ये कि भारत का कौन सा राज्य ऐसा है जिस भारत के राज्य में आप पाओगे कि तटरेखा सबसे लंबी है। ठीक है, कैसे वो देखिए, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको कहता हूं कि यह है भारत। अब इस भारत में, हमारे इस प्यारे भारत में जो प्रायद्वीपीय भारत का हिस्सा है, यानी कि जो हिस्सा हमारे भारत के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे वाला हिस्सा है, ये पूरा का पूरा हिस्सा है ना, ये पूरा का पूरा जो हिस्सा है, ये पूरा का पूरा हिस्सा तो बॉर्डर बनाता ही है। अंडमान और निकोबार के भी बॉर्डर बनते हैं। अब देखो, अंडमान एवं निकोबार का बॉर्डर जो है वो उन्नीस सौ बासठ किलोमीटर का है। टोटल जो बॉर्डर है वो सात हजार पांच सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर का टोटल बॉर्डर है, जिसमें से गुजरात का बॉर्डर है बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर का, है ना, बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर का बॉर्डर गुजरात का है। और सबसे नंबर वन पर अंडमान और निकोबार ही है, है ना, तो अंडमान और निकोबार का याद रखिएगा। अरे देखो, डेटा भी दे दिया आपको, देखो देखो डेटा भी दे दिए हैं। अंडमान और निकोबार उन्नीस सौ बासठ, गुजरात बारह सौ चौदह दशमलव सात, आंध्र प्रदेश नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात, आंध्र प्रदेश को नौ सौ चौहत्तर मान के चलिएगा, ठीक है, तमिलनाडु को नौ सौ छह दशमलव सात। इस तरह से सबसे छोटी कोस्ट लाइन किसकी है? सबसे छोटी तटरेखा पुडुचेरी की तीस दशमलव छह किलोमीटर की, कहे कि लक्षद्वीप की भी एक सौ बत्तीस किलोमीटर की है। बहुत अच्छे, आगे बढ़ा जाए। एक और प्रश्न है, कौन सा महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? बालाघाट श्रेणी है ना, जब बताइए जल्दी से। बालाघाट श्रेणी नहीं है स्थित, बालाघाट श्रेणी के अलावा हरिश्चंद्र श्रेणी नहीं है, मांडव पहाड़ियां नहीं है, सतमाला पहाड़ियां नहीं है, इनमें से कौन सी हैं जो महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? ठीक है ना, बताओ जल्दी। ठीक है, योगिता कह रहे हैं कि मैं आपसे बहुत इंस्पायर्ड हूं, बताइए कि आप कौन सी बुक्स रीड करते हो सर, बता दो। देखो दोस्तों, मैं आपको एक बात बताऊं आज अपने बारे में, छोटी सी बात। आप ये मत सोचिएगा कि मैं किसी सिंगल बुक से पढ़ करके आपको कभी कुछ बताता हूं। मैंने सिंगल बुक नहीं पढ़ी, मैं पिछले लगभग आठ सालों से पढ़ाई ही कर रहा हूं। जैसे आप लोगों का काम है ना पढ़ना, एग्जाम देना, मेरा काम पिछले चार साल तक जरूर पढ़ना और एग्जाम देना हुआ करता था, लेकिन उसके बाद मैंने जितना भी पढ़ा वो पढ़ाने के लिए पढ़ा, कभी पढ़ने के लिए नहीं पढ़ा। और देखिए, पढ़ने के लिए जब आप पढ़ते हो इसका मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि क्या चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है। लेकिन जब आप पढ़ाने के लिए पढ़ते हो तब आपको ये नहीं पता होता कि क्या चीज़ें नहीं पढ़नी चाहिए, फिर आप सब कुछ पढ़ते हो। और जब आप सब कुछ पढ़ते हो इसका मतलब यह है कि आपको मल्टीपल रिसोर्सेज चाहिए होंगे। तो जैसे हिस्ट्री के लिए भी मैंने लगभग आठ नौ किताबें पढ़ी हैं। ऐसे ही ज्योग्राफी के लिए भी मैंने लगभग छः किताबें पढ़ी हैं और इनसे जो मेरा कॉमन ज्ञान मिल पाया है मुझे, उस कॉमन ज्ञान को मैं यहाँ अप्लाई करता हूँ। कई बार बहुत सारा ज्ञान किताबों में नहीं मिलता, एनसीईआरटी में नहीं मिलता, तो फिर मैं उसे कहीं और से ढूंढ कर लाने की कोशिश करता हूँ। तो ये मेरा एक प्रॉपर तरीका है, है ना। एनसीईआरटी मैंने आज से लगभग छह साल पहले पढ़ी थी, छह सात साल पहले, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ करके दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? Which of the following is not located in Maharashtra? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मांडव की पहाड़ियां, क्योंकि मांडव की पहाड़ियां जो हैं ये मध्य प्रदेश में है, है ना। मध्य प्रदेश में मांडू की पहाड़ियां विंध्य के एरिया में आती हैं, तो मांडू की पहाड़ियां वहां हैं। मांडू नाम का एक बहुत बड़ा महल भी है मांडव पहाड़ियों पे। मांडू आप लोगों ने सुना होगा। अच्छा, आपने बाज बहादुर का नाम सुना है? रूपमती और बाज बहादुर की कहानी कमाल की कहानी थी। बालाघाट श्रेणी, महादेव श्रेणी, हरिश्चंद्र श्रेणी और अजंता श्रेणी, ये सभी के सभी श्रेणियां सह्याद्री पर्वत पर है, यानी जिसे पश्चिमी घाट कहते हैं। दोस्तों बताइए, एक और प्रश्न है यहां पे, कौन सा राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है? Which of the following is not the principal jurisdiction of the high court of the state? तो देखो, हाई कोर्ट कंसल्टेटिव ज्यूरिसडिक्शन रखता है, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन रखता है, इंस्पेक्शन वाला ज्यूरिसडिक्शन उसके पास नहीं होता। तो दोस्तों ये निरीक्षण का क्षेत्राधिकार नहीं है, बाकी अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन तो है, है ना। तो अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन तो है दोस्तों, तो ये सही आंसर हो गया, निरीक्षण का सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा एक रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? Which of the following writ is enforceable during the pendency of proceedings in the court in case of fundamental rights? याद रखिएगा दोस्तों, जब जब फंडामेंटल राइट का वायलेशन होगा, जब जब किसी भी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन किया जाएगा, उस उस समय पर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट आर्टिकल 32 और 226 के तहत क्रमशः रिट इशू करते हैं। रिट एक तरह का आदेश है जो कोर्ट की तरफ से इशू किया जाता है और कोर्ट फिर उस पर फैसला लेता है अपना। तो देखो दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा परमादेश। परमादेश का मतलब हम आदेश देते हैं कि लाओ क्या मामला है हमारे सामने। चलो आगे बढ़ें, एक और प्रश्न है और एक और प्रश्न को करते हैं दोस्तों। जल्दी बताइए, किस याचिका के अंतर्गत न्यायालय, अवर न्यायालय या किसी अन्य प्राधिकारी के समक्ष लंबित किसी भी मामले को, है ना, किसी भी मामले को उच्चतर प्राधिकारी या न्यायालय में स्थानांतरित करने का आदेश दिया जाता है? जल्दी बताएं क्या सही उत्तर होने वाला है इसका, ठीक है ना, जल्दी जल्दी बताइए क्या सही आंसर है। हम्म देखो देखो इसका बहुत सिंपल सी बात, कोई भी पिटीशन, कोई भी पिटीशन कोर्ट ऑर्डर करता है ट्रांसफर ऑफ अ केस, तो याद रखिएगा ट्रांसफर ऑफ केस का मतलब होता है सर्टियोरारी। इसका मतलब यह कि उसे बुला लो, टू बी सर्टिफाइड, तो उसको उठा करके ला लो और उठा करके ला लो और फिर बातें करो कि भाई उस केस में और क्या किया जा सकता है। एक बात बताइए, जिला न्यायाधीश शब्द संविधान के कौन से अनुच्छेद में है, यानी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल है जो डिस्ट्रिक्ट जज के बारे में बात करता है। अब डिस्ट्रिक्ट जज को अपॉइंट कौन करेगा, तो याद रखिएगा डिस्ट्रिक्ट जज को अपॉइंट करते हैं गवर्नर। जो राज्य के गवर्नर होते हैं वो डिस्ट्रिक्ट जज को अपॉइंट करते हैं, लेकिन हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की मदद से। हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस मदद करेगा और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की मदद से फिर गवर्नर डिस्ट्रिक्ट जज को अपॉइंट करेंगे। और इसके लिए जो आर्टिकल है हमारे पास वो आर्टिकल है 233 के तहत। आर्टिकल 233 के तहत करते हैं या नहीं करते? चलो आगे चलते हैं। एक और प्रश्न है हमारे सामने और उस प्रश्न को आप लोग देखिए। राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय है ना, राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया है? 170 में, 171 में, 172 में, 173 में। और इसका सही आंसर आप लोग देखिएगा, इसका सही आंसर और इसका मिसमैच है, एक बार देखिए तो, ठीक है, ध्यान दीजिए क्या क्या सही आंसर होने वाला है इसका, उसके बारे में। तो देखो कौन सा आर्टिकल है संविधान का जो लेजिस्लेटिव काउंसिल को बात सौ इकहत्तर, आर्टिकल 171 क्या कहता है दोस्तों? आर्टिकल 171 के बारे में समझिएगा। आर्टिकल एक सौ उनहत्तर कहता है कि केंद्रीय पार्लियामेंट की तरफ से आपको ये पूरे आदेश हैं कि आप चाहो तो अपने राज्य में बना सकते हो कोई भी लेजिस्लेटिव काउंसिल। अच्छा देखो, पार्लियामेंट की तरफ से आदेश है मतलब संविधान ने आपको कहा हुआ है। एक सौ उनहत्तर के तहत आप अपने संविधान की दायरे में रह करके क्रिएशन या अबॉलिशन कर सकते हो लेजिस्लेटिव काउंसिल का। कहने का मतलब विधान परिषद बना सकते हो, विधान परिषद हटा सकते हो। 170 किसके बारे में बात करता है? याद रखिएगा ये लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा के बारे में बात करता है। और 171 किसके बारे में बात करता है? विधान परिषद के बारे में बात करता है। और विधान परिषद का मतलब स्टेट के अंदर अपर हाउस, विधानसभा का मतलब स्टेट के अंदर लोअर हाउस। और हमारे भारत में जो 28 राज्य हैं उन 28 राज्यों में से ऐसे राज्य टोटल कितने हैं जिनके अंदर स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है? तो दोस्तों उसका सही आंसर है कि हमारे भारत में 22 ऐसे राज्य हैं जिनका स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है। जैसे किस विधायी सदन को भंग नहीं किया जा सकता परंतु समाप्त किया जा सकता है? Which of the following legislative house can not be dissolved but can be abolished. अभी यही आर्टिकल एक सौ, आर्टिकल एक सौ उनहत्तर यही चर्चा कर रहे थे कि देखिए अगर मान लीजिए कि कोई राज्य अपने राज्य में से विधान परिषद को हटाना चाहता है, जैसे आंध्र प्रदेश हटाना चाहता है, तो आंध्र प्रदेश विधान परिषद को हटाने के लिए पहले एक रिजोल्यूशन लेकर आएगा विधानसभा में, उस रिजोल्यूशन को दो तिहाई बहुमत से पास कराएगा और दो तिहाई बहुमत से पास कराने के बाद फिर उसे पार्लियामेंट की तरफ भेज। हाँ जी, तो <laughs> तो जैसा कि मैंने कहा आपको, सीधे सीधे आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के तहत किसी भी विधान परिषद को बनाया जा सकता है और किसी भी विधान परिषद को हटाया जा सकता है। तो सही उत्तर क्या होगा? राज्य विधान परिषदें। अब राज्य विधान परिषद को भंग नहीं कर सकते, इसको हटा नहीं सकते कि ये खत्म करो, नहीं, है ना, हटाया नहीं जा सकता। परंतु एक बात तो याद रखिएगा कि राज्य विधान परिषद से खेला होवे। आगे बढ़े, खेला होवे मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि दीदी चाहती है कि उनके यहां आ जाए, दीदी चाहती है कि उनके यहां राज्य की विधान परिषद आ जाए, और जो आंध्र प्रदेश के वाई एस जगन मोहन रेड्डी हैं वो चाहते हैं कि यहां चली जाए <laughs> विधान परिषद। कौन से राज्य में विधान परिषद नहीं है? Which of the following states does not have the legislative council? बताओ जल्दी से, है ना। Which of the following states does not have a legislative council? Bihar, Maharashtra, Rajasthan की कर्नाटक। और इसका सही आंसर पता है क्या है? ठीक है ना, याद रखिएगा, इसका सही आंसर है राजस्थान। राजस्थान में नहीं है। तो देखिए दोस्तों, छह राज्यों में है ये, उसमें से एक है बिहार, दूसरा है उत्तर प्रदेश, और तीसरा है, एक तो हो गया बिहार, दूसरा उत्तर प्रदेश, तीसरा तेलंगाना और चौथा महाराष्ट्र। यानी तेलंगाना के साथ साथ एक और राज्य है आंध्र प्रदेश, इसी से जुड़ा हुआ, तो याद कर लीजिए। और फिर पांचवा है जिसे कहते हैं महाराष्ट्र, और छठवां है जिसे कहते हैं कर्नाटक, है ना। तो ऐसे ये छह राज्य हैं जिनमें है, बाकी में नहीं है, बाकी में नहीं है। तो इसकी कोई ट्रिक है आपके पास जिस ट्रिक से इसे याद कर सकें? होगी जरूर, कोई ना कोई ट्रिक आप लोगों ने बना रखी होगी। चलो आगे बढ़ते हैं। एक और प्रश्न है, कौन से राज्यों में अब तक विधान परिषद नहीं है, यद्यपि संविधान में उन्नीस सौ छप्पन में उसके लिए उपबंध किया गया है? सभी के सभी राज्य, है ना दोस्तों, याद रखिए सभी के सभी राज्यों में विधान परिषद हो सकती है, लेकिन आर्टिकल एक सौ उनहत्तर प्रतिबंध लगाता है, सभी के सभी राज्य उसको कर नहीं सकते क्योंकि उसमें मिनिमम सदस्यों की संख्या चालीस तो होनी ही चाहिए। अब देखो दोस्तों, है ना, ऋषि कुमार सिंह, मैं बता दूंगा आपको, बने रहिए सेशन में। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश, मेरा राज्य। मेरा राज्य मतलब मैं मध्य प्रदेश से आता हूं। अब सभी लोग जानते हैं ना एमपी खूबसूरत। अब इस टाइम पे क्या है, बारिश वारिश हो रही है मध्य प्रदेश में, अब मध्य प्रदेश हो गया होगा खूबसूरत। अब मेरा मन कर रहा है मैं एमपी जाऊं, परंतु आप लोगों के प्रेमवश ना मैं पटना जा पाता ना मध्य प्रदेश। मतलब मेरा मन कर रहा है मैं एक आध हफ्ते के लिए एमपी चला जाऊं, अपनी गाड़ी उठाऊं और गाड़ी उठा करके लगभग आसपास की सभी जगहें फिर से एक बार घूम लूं, मेरा चित्त प्रसन्न हो जाए, मन प्रसन्न हो जाए। और जब आप प्रकृति की गोद में जाकर बैठते हो ना, तो अलग ही आनंद है जीवन का। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। एक, एक, एक बात और मैं बता दूं आपको, इस वाले सेशन की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जो लगा हुआ है लिंक। वो लिंक कहां लगा हुआ है देखो, कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर ब्लू कलर से लगा है ना लिंक, उसी को क्लिक करो और डाउनलोड कर लो ऐप। ऐप के अंदर बताऊंगा मैं पीडीएफ कैसे मिलती है, मैं बताऊंगा आपको। और जो लोग जो लोग यहां पर जुड़े हुए हैं ये बताइए कि ऐप के अंदर मैंने पीडीएफ दे दी है आज वाले सेशन की कि नहीं, बताइए जल्दी से। बाकी सारे स्टूडेंट जो आते हैं धरा जल्दी बताओ मैंने दे दिया है या नहीं, जल्दी बताइए। चलो आगे चलते हैं। यहां देखो, अश्वमेध यज्ञ की जानकारी थी उन्हें, गाय उनके लिए पवित्र थी, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया या उनकी संस्कृति सामान्यतः स्थिर नहीं थी। तो इनका सही आंसर क्या है जानते हो दोस्तों? इसका सही आंसर उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया। पशुपति देवता थे, त्रिमुखी देवता थे, सामने मुख, दाएं भी मुख, बाएं भी मुख, उनके आसपास उनके गण पाए गए। अब लोग कहते हैं कि पशुपति कोई और नहीं, हमारे भगवान शिव थे। अब भगवान शिव तो आप सभी को पता है, भगवान शिव तो भगवान शिव हैं, डिस्ट्रॉयर कहा जाता है उन्हें। हालांकि उन्हें अश्वमेध की जानकारी बिल्कुल नहीं थी, क्योंकि अश्वमेध की जानकारी हमें यजुर्वेद से मिलती है। गाय उनके लिए पवित्र हो ही नहीं सकती, क्योंकि गायों का पवित्रता हमें वेदों में पता चला और उनकी संस्कृति सामान्यतः बहुत स्थिर थी। बस आप लोग वो ऋतिक रोशन वाली मूवी मत देख लीजिएगा, ठीक है ना, ऋतिक रोशन वाली मूवी मत देख लीजिएगा। चलो आगे चल करके एक और प्रश्न है, हड़प्पा की सभ्यता कौन से युग की थी भैया? कांस्य युग, नवपाषाण युग, पुरापाषाण युग या लौह युग, है ना? Bronze age, Neolithic age, Palaeolithic age या आयरन एज, कौन सी एज में हुआ करती थी हड़प्पा की सभ्यता? To which era did the Harappan civilization belong to? Did the Harappan civilization belong to? आप लोग सभी जो हमें अपने प्रदेशों में आमंत्रित करते हैं उसके लिए सहृदय धन्यवाद। बहुत बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग इतना प्यार बरसाते हो मेरे ऊपर। लेकिन ये नहीं कि लड़के होकर के आप बोलें सर I love you. भाई आप एक लड़के हैं और लड़के को देख करके अगर आपको पसंद आ रहा हूं मैं तो ये गलत है ना, फिर ऐसे I love you मत बोलिए <laughs> ना, तो ये समस्या वाली बात है। ठीक है, तो देखो सेशन में पीडीएफ हम शेयर कर चुके हैं। कौन से समय पर हड़प्पा सिविलाइजेशन थी? तो हड़प्पा सिविलाइजेशन कांस्य युगीन सभ्यता कही जाती है। क्या कहते हैं उसे? ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन कहे जाती है। चलो आगे बढ़ करके एक और प्रश्न है हमारे पास। अच्छा, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या हुआ करता था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय, which was the main occupation of people of Indus Valley civilization. Business करते थे, पशुपालन करते थे, शिकार करते थे, एग्रीकल्चर करते थे, क्या करते थे? अच्छा एक बात बताओ दोस्तों, अभी आप लोगों को आवाज ठीक आ रही है? अब तो मिसमैच नहीं हो रहा? देखो दोस्तों यहां सही आंसर क्या है याद रखिए, ये डी आंसर सही हो जाएगा, कृषि।
कृषि जो है ना, एग्रीकल्चर, वो एग्रीकल्चर मुख्य व्यवसाय था लोगों का। बहुत सारा गेहूं है ना, गेहूं के बारे में जानते थे, दालों के बारे में जानते थे, चावल के बारे में कम पता था हड़प्पा वालों को, पर हाँ वो सरसों अरसों के बारे में जानते थे, तिलहन फसलों के बारे में, दलहन फसलों के बारे में, गेहूं जवा के बारे में सब कुछ जानते थे वो, तो व्यापार किया करते थे। लैपिस लजूली नाम की भी एक चीज़ थी जिसका व्यापार होता था। बताइए जल्दी, विस्तार गर्मियों के दौरान एफिल टावर को और लंबा कर देता है, कौन से तरह का विस्तार है जो एफिल टावर को लंबा कर दे भैया? एफिल टावर ही देख रहे हो सामने, ये फिजिक्स का क्वेश्चन है। Which kind of expansion makes the Eiffel Tower taller during the summers? Gradient expansion, chemical expansion, thermal expansion और the gravitational expansion. Gravitational कोई एक्सपेंशन होता नहीं, थर्मल समझ रहे हो आप, और थर्मल को देखिए, ठीक है, अभी परफेक्ट हो गया है, आवाज अभी ठीक ठाक आ रही है आपको, ये बताइए वॉइस एकदम बराबर आ रही है, बताओ बताओ बताओ। चलो तो देखो इसका सही आंसर क्या है दोस्तों, इसका सही आंसर होने वाला है कि थर्मल एक्सपेंशन होता है और थर्मल एक्सपेंशन की वजह से ये एफिल टावर गर्मियों में थोड़ा लंबा हो जाता है। Calamine is a major ore of, calamine किससे निकाला जाता है, कैलामाइन किसका प्रमुख अयस्क है? तो दोस्तों कैलामाइन जो अयस्क है ना, कैलामाइन अयस्क है, याद रख लीजिएगा जिंक की, क्योंकि कॉपर के जो अयस्क हैं लीड के। अच्छा एक बात बताओ, सिनेबार, एक बात बताइए, सिनेबार मरकरी की है या लीड की है? अब आपसे एक क्वेश्चन बताइए जल्दी से, सिनेबार मरकरी का है कि लीड का है? अच्छा मरकरी के बारे में तो अभी हम चर्चा करेंगे, फिलहाल यहां पर ये देखिए, अरे मैंने लिख भी रखा मरकरी, मरकरी सल्फाइड, मतलब एच जी एस होता है ये तो, है ना। सिनेबार में आपको कंफ्यूज करना चाहता था और ये एच जी एस तो है ही यहाँ। चलो खैर आगे बढ़ते हैं। गैलेना, गैलेना लीड, फेलेराइट, कैरोसाइट और एंग्लेसाइट। यहां पे देखिए जिंक की स्फेराइट है, जिंकेलाइट है, फ्रैंकलिनाइट है, कैलामाइन है, स्मिथस्टोन है, कॉपर की चाल्कोपायराइट है, चाल्कोसाइट है, कोवेलाइट है, बोर्नाइट है, टेट्राहेड्राइट है, एनर्गाइट है और मरकरी, सिनेबार, मरकरी सल्फाइड, ये सब कुछ दोस्तों, ये सब कुछ, ठीक है, ये सब कुछ। अब चलो आगे बढ़ते हैं। एक और प्रश्न है आपके सामने, जॉर्ज साइमन ओम नाम का व्यक्ति जिसके सम्मान में हम ओम लॉ को पढ़ते हैं। ओम लॉ क्या होता है दोस्तों, आप सभी जानते हो, V is equal to I R, ये पढ़ते हो ना आप ओम लॉ। तो जिसके सम्मान में हम V is equal to I R पढ़ते हैं वो रशिया का, स्पेन का, जर्मनी का, पोलैंड का, कहां का निवासी हुआ करता था भैया? <laughs> अच्छा जरूर हरि सिंह जी, धन्यवाद। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, V is equal to I R, Russia, Spain, Germany, Poland, कहां? ठीक है ना, रशिया, स्पेन, जर्मनी, पोलैंड, कहां पे?
देखिए सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका, तो दोस्तों याद रखिएगा सही उत्तर जो है, सही उत्तर हो जाएगा वो जर्मनी के निवासी हुआ करते थे। तो यहाँ पे आप इनका नाम जरूर याद रख लीजिए। आगे बढ़ा जाए तो एक और प्रश्न है, the process in which blood changes from a liquid to gel, the process in which blood changes from a liquid to gel forming a blood clot is called. तो देखिए दोस्तों, ऐसी प्रक्रिया जिस प्रक्रिया से ब्लड एक लिक्विड से जेल में परिवर्तित हो जाए उसे कोएगुलेशन कहते हैं, उसे कोएगुलेशन कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं रक्त का थक्का जम जाना। और रक्त का थक्का जमना, स्कंदन होना, ये किसकी मदद से होता है? वैसे तो ये विटामिन के की मदद से होता है, विटामिन के ही है जो रक्त का थक्का जमाने के लिए जिम्मेदार है। इसे ही कहा जाता है फिलोक्विनोन। क्या कहते हैं इसे दोस्तों? इसे ही कहते हैं फिलोक्विनोन। आगे बढ़कर एक और प्रश्न आपके लिए, ये बताएं जल्दी से, method which method that can not be used for removing permanent hardness of water, method जिसका परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए किस विधि का उपयोग नहीं किया जा सकता है? सोडियम कार्बोनेट मिलाने वाला, डिस्टिलेशन का, कास्टिक सोडा का या बॉइलिंग का? कौन सी जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए कौन सी विधि का उपयोग नहीं किया जा सकता? तो दोस्तों एक बात तो सही है कि बॉयल करके उसकी कठोरता तो ना खत्म होगी, कठोरता खत्म करनी है तो आपको उसके लिए करनी होगी बढ़िया सी प्रोसेस। ठीक है, आगे बढ़ें, एक और प्रश्न है, बताइए जल्दी से यहां पर, which is the correct sequence of electromagnetic spectrum in ascending ascending order of wavelength। अब देखो दोस्तों, यहां पे आप लोग इसका सही आंसर ढूंढते रहो, मैं बता देता हूं। जो गामा होते हैं, गामा रेज, ये गामा रेज का वेवलेंथ सबसे कम होता है, इसलिए इनकी एनर्जी सबसे ज्यादा। जो रेडियो वेव्स होते हैं, रेडियो वेव्स का जो वेवलेंथ है वो वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है, इसलिए एनर्जी सबसे कम। अब आप देखिए खुद ही यहां पर, है ना, यहां पर याद रखिएगा, Ram Manohar is visiting US, Ram Manohar is visiting US to meet ex girlfriend. किससे मिलने के लिए जा रहा है? Ram Manohar is visiting US to meet ex girlfriend. अरे क्या बात हो गई सर, ये बात यह है कि हम बता रहे हैं radio waves, microwaves, infrared, visible light, ultraviolet, X-ray और गामा रे, ये सात की सात जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस है ना, उनके बारे में बता दिया है। ठीक है राहुल जी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बढ़िया करके आइएगा। Ram Manohar is visiting US to meet ex girlfriend का मतलब ये हो गया दोस्तों कि राम मन, <laughs> राम का मतलब रेडियो वेव्स, मनोहर का मतलब है ना, मनोहर का मतलब याद रखिएगा ये हो गया माइक्रोवेव्स, is का मतलब इंफ्रारेड, विज का मतलब विजिटिंग, ये विजिबल लाइट, यूएस का मतलब अल्ट्रावायलेट, एक्सरे और गामा रे। गामा रे की वेवलेंथ सबसे कम होती है, गामा रे है ना, गामा रे जो होती है, गामा रे वेवलेंथ सबसे कम लेकिन एनर्जी सबसे ज्यादा, और रेडियो की वेवलेंथ सबसे ज्यादा लेकिन एनर्जी सबसे कम।
तो सही आंसर याद रखेंगे, सही आंसर क्या हो गया? सही आंसर हो गया पहले गामा, फिर एक्सरे, फिर यूवी, फिर विजिबल, फिर आईआर, फिर रेडियो। हो गया एकदम डन असेंडिंग ऑर्डर में। चलो आगे बढ़ा जाए, मतलब वेवलेंथ सबसे कम है ना गामा की, तो इस तरह से। अब बताइए आगे चल करके, who among the following has discovered the law of conservation of mass? Law of conservation of mass का मतलब क्या होता है? Law of conservation of mass का मतलब होता है कि किसने द्रव्यमान के संरक्षण के सिद्धांत की खोज की। तो भैया एक बात याद कर लीजिएगा, law of conservation of mass को खोजने वाले व्यक्ति का नाम था एंटोइन लॉरेंट लेवाइजिए। और एंटोइन लॉरेंट लेवाइजिए को ही आप लोग बताइए क्या केमिस्ट्री का पिता कहा जाता है? Is he known as the father of chemistry? कौन बताएगा आप में से? बताइए, यस और नो, यस और नो, बताओ बताओ बताओ। एंटोइन लॉरेंट लेवाइजिए, एंटोरिन सॉरी एंटोनी लॉरेंट लेवाइजिए को क्या है ना, क्या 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 केमिस्ट्री का पिता कहा जाता है? तो बताओ दोस्तों, क्या हाँ या ना? चलो आगे बढ़ें। एक और प्रश्न है हमारे पास और वो प्रश्न आपके सामने ही रखता हूं, बताइए जल्दी से। अरे आगे देखो लेवाइजिए जी, यार हमको आज तक नहीं समझ में आया कि ये जो लोग भी ब्रिटिश ब्रिटिश वाले होते थे ये अपने बाल में इस तरह की विग काहे रखते थे जिसमें इसे कर ली हूं बाल ऐसे, मतलब यहां पे। अब आपको क्या लगता है क्या कारण रहा होगा, है ना? हाँ यार गर्मी आ गए अब जल्दी जल्दी पढ़ाते पढ़ाते। आपको क्या लगता है क्या कारण रहा होगा इनका इस तरह का होने का, मतलब <laughs> क्या हो सकती है वजह, कौन सी दुर्घटना हुई होगी इनके साथ? नेटलाइट किसका मिक्सचर है? और नेटलाइट पता है क्या होता है? नेटलाइट होता है ईथर और अल्कोहल का मिक्सचर। याद कर लीजिएगा, ईथर और अल्कोहल को alcoholic ether. Natrolite is a mixture of alcohol and ether. It is a petrol substituent and is used as a denaturant. Denaturant के रूप में उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ करके एक और प्रश्न है, which law of the following equation best reflects the Ostwald dilution law? और इसका सही आंसर दे देते हैं क्योंकि आपके लिए कठिन प्रश्न है। Concentration of any ion is going to under root C into K. Arrhenius की थ्योरी और ऑसवाल्ड का डाइल्यूशन लॉ रिलेटेड है। खैरा रोग होता है, ये खैरा रोग काहे की डेफिशिएंसी से होता है? बोरॉन की डेफिशिएंसी से, मैग्नीज की डेफिशिएंसी से, जिंक की डेफिशिएंसी से, कॉपर की डेफिशिएंसी से, बताइए। अच्छा, लोगों को पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है लेकिन इस बात में जरूर इंटरेस्ट है। मैं तब से देख रहा हूं, एक आदित्य करके और एक निशांत करके ये स्टूडेंट है, सर आप पटना क्यों नहीं गए, आप पटना क्यों नहीं गए? ये तो तुम्हारे पूछने का सवाल ही पैदा नहीं होता ना निशांत भाई। तुम्हें तो ऐसा पूछना चाहिए कि सर आप पटना क्यों नहीं आए। <laughs> यदि आप पटना के होते तो आपको ये पूछना चाहिए सर आप क्यों नहीं आए पटना, है ना। तो तो भैया आम खाओ गुठलियां काहे गिन रहे हो।
चलो आगे बढ़ते हैं <laughs> आगे चलते हैं। आगे चल करके दोस्तों खैरा नाम की जो डिसीज है, खैरा नाम की डिसीज जिंक की कमी से होती है। अगर आप देखो धान की फसल में टिप बर्न डिसीज का मतलब आगे की तरफ से पीला हो जाना और खैरा का मतलब पूरी पूरी पत्ती खराब हो जाती है। चलो आगे बढ़ा जाए। आगे चल के एक और प्रश्न आपके सामने, pyrolusite is an important ore which of the following materials. इनमें से कौन से एलिमेंट की बहुत महत्वपूर्ण ओर है? पायरोलुसाइट निम्नलिखित में से किस तत्व का एक महत्वपूर्ण अयस्क है? दोस्तों जल्दी बताइए कौन से तत्व का। चलो जल्दी बताओ क्या सही उत्तर होने वाला है। तो पायरोलुसाइट निम्नलिखित में से किस तत्व का एक महत्वपूर्ण अयस्क है? तो इसका सही आंसर दोस्तों याद रख लीजिएगा, इसका सही आंसर होने वाला है डी, मैग्नीज। मैग्नीज का एक बहुत महत्वपूर्ण अयस्क है। Shock absorbers are usually made up of steel as it. Shock absorber जानते हो, शॉक अप जो लगे होते हैं ना बाइक वाइक में, ये देखो ऐसे होते हैं। ये जो शॉकअप होते हैं, ये शॉकअप के बारे में बताओ कि ये क्यों स्टील के बनाए जाते हैं? मतलब इनकी इलास्टिसिटी ज़्यादा है कि इनकी कम है इलास्टिसिटी, कि ये ब्रिटल भंगुर नहीं है, कि ये डक्टाइल ज़्यादा है, यानी कि तन्यता इनमें ज़्यादा है। बताइए क्या सही आंसर हो सकता है इसका, आपको क्या लगता है? तो दोस्तों एक बात बता दें आपको, एक बात बता दें, इसका सही उत्तर हो जाएगा कि इनकी इलास्टिसिटी हायर है। हालांकि स्टील है, स्टील डक्टाइल भी होता है, परंतु डक्टाइल की होने की वजह से ही तो इलास्टिसिटी है। खैर ये, हाँ, ये थोड़ा सा साइंस के क्वेश्चन है ना, साइंस के क्वेश्चंस आते हैं तो लोग भागने लग जाते हैं। जो लोग भागते हैं मैं उनके लिए सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, एक तो सेशन लाइक करो सबसे पहले, और युद्ध नहीं जिनके जीवन में वो भी बड़े अभागे होंगे, या तो प्रण को तोड़ा होगा या फिर रण से भागे होंगे। युद्ध नहीं जिनके जीवन में, संघर्ष नहीं जिनके जीवन में, वो भी बड़े अभागे होंगे, या तो प्रण को तोड़ा होगा या रण से भागे होंगे। ये बात तो जान लो, लिखवा कर ले लो, ठीक है। चलो चलो चलो, अब दोस्तों मैं आपको सभी को बता देना चाहता हूं कि आपको करना क्या है। आपको सबसे पहले एक बात बताइए, जितने लोग हैं इसकी पीडीएफ लेने के लिए आप सभी को देखो कमेंट में ब्लू कलर से एक लिंक लगी हुई है, उसको तुरंत क्लिक करो और डाउनलोड करो अड्डा 24/7 का ऐप, है ना। जल्दी से अड्डा 24/7 का ऐप डाउनलोड करिए। कमेंट में देखो ब्लू कलर से लिंक लगी हुई है, वो ब्लू कलर वाली लिंक पर क्लिक करो और ब्लू कलर वाली लिंक पर कमेंट में ब्लू कलर वाली लिंक पर क्लिक करके तुरंत ऐप डाउनलोड करो। और दोस्तों आज मेरा एक सेशन आया है क्यों डूबी है दिल्ली, तो वो वाले सेशन को जाकर जरूर देखो कि दिल्ली काहे डूबी है, कौन से बांध से पानी छोड़ दिया गया जिस वजह से दिल्ली में इतना ज्यादा पानी है, क्यों वजीराबाद से लेकर के ओखला के बीच में नदी की रिवर बेड इतना ऊपर आ गई है कि जब भी पानी आता है तो पानी ऊपर ऊपर बहता है, क्या कारण हो सकते हैं उनके पीछे, ये सब आपको, ठीक है। सबसे पहले आप अड्डा 24/7 ऐप इंस्टॉल कीजिए जल्दी से, कमेंट सेक्शन में ब्लू कलर की लिंक लगी हुई है, उसके अंदर सब कुछ फ्री है भैया, हम सब कुछ फ्री में देंगे, आपको प्रॉमिस करते हैं, टोटल फ्री में, पूरा कंटेंट फ्री, कंटेंट पूरा फ्री। तो देखो याद कर लो, आप जब ऐप डाउनलोड करोगे तो नेशनल एग्जाम सेलेक्ट कर लेना, रजिस्टर करने के बाद SSC सेलेक्ट करना ऊपर, SSC सेलेक्ट करने के बाद आप देखिए यहां पर कम्युनिटी का ऑप्शन आता है, तो कम्युनिटी के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा यहां पे, और कम्युनिटी के ऑप्शन पे क्लिक करके फिर जाइए all post, your group, explore group में। एक्सप्लोर ग्रुप में जाओगे तो जीएस बाय नवदीप सर एक ग्रुप मिलेगा जिसके अंदर आपको आज की पीडीएफ शेयर्ड मिलेगी, लिंक सेशन की और पीडीएफ दोनों। तो एक बार जल्दी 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 आप लोग ऐप डाउनलोड करिए, जल्दी से ऐप डाउनलोड करो। और ऐप डाउनलोड करने की लिंक कहां लगी हुई है, तो ऐप डाउनलोड करने की लिंक लगी हुई है कमेंट सेक्शन में, है ना। कहां लगी हुई है तो दोस्तों याद रख लेना, ये कमेंट सेक्शन में लगी हुई है। और कमेंट सेक्शन में इस लिंक पर क्लिक करिए फटाफट, जल्दी से फटाफट इस पर क्लिक करो, ऐप इंस्टॉल कर लो, सब फ्री हो जाएगा। यहां पर सब फ्री में मिलेगा। और जिसके ऐप में ये जो डाउनलोड नहीं हो रही है, जो पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रही, वो ऐप को अनइंस्टॉल कर दें, यहां से इंस्टॉल कर लें एक बार, और इंस्टॉल कर लें और फिर उसके बाद आंसर मिलेगा। अच्छा, पीडीएफ में जो आंसर नहीं होते ना रिंकी, वो अगली स्लाइड में होते हैं, तो आप अगली स्लाइड में जाया करो, पीडीएफ के आंसर देखा करो, ठीक है। चलो चलो, तो ये देखो कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर ब्लू कलर से नहीं दिख रही है app download link, comment section में देखो ब्लू कलर से नहीं दिख रही क्या? सबसे ऊपर ब्लू कलर के रंग की सबसे ऊपर है ना, जल्दी से देखिए, सबसे ऊपर है ब्लू कलर की, ठीक है। तो ये जो सबसे ऊपर है, सबसे ऊपर वाली पे क्लिक करो, ये स्क्रीनशॉट ले लो, Adda 24/7 app, home page, community, explore group, GS by Navdeep sir. और जो लोग इसे सेशन को रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनको ये ऐप डाउनलोड की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन से कर लीजिएगा। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, स्क्रीनशॉट लो फिर बताते हैं, है ना। अमित कुमार जी भैया देख तो लो, कमेंट सेक्शन तो देख लो, कह रहा लिंक ही शो नहीं कर रहा, हमें शो कर रहा, आपको नहीं शो कर रहा। चलो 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 बढ़िया। सो, हाँ Siddharth, thank you so much, ख्याल रखिए दोस्तों। अब आप सभी से मुलाकात होगी फिर से। आज मेरा एक और सेशन आने वाला है, उसको देखिएगा जरूर कि क्या कुंवारे रहने पर सरकार की तरफ से पेंशन आपको मिलने वाली है। कुंवारे रहने पर सरकार की तरफ से जो पेंशन आपको मिलने वाली है वो वीडियो आपके पास रात आठ बजे पहुंचने वाला है। तो मैंने उसको रिकॉर्ड कर दिया, बहुत ही शानदार सा वीडियो है, आप लोग देखिएगा जरूर। और देखिए क्यों डूबी दिल्ली अभी अभी लाइव हुआ था। तो धन्यवाद दोस्तों, ख्याल रखिए, टेक केयर, जय हिंद, नमस्कार, और फिर मुलाकात होगी। रोज सुबह दस बजे हम आपसे मिलते हैं, रोज सुबह दस बजे हमसे मिलना भूलिएगा नहीं। Bye bye.